Hello, good morning everyone, my name is Deepraj Chandrakar और मैं आपके लिए लेके आया हूँ थियरी ऑफ मशीन का सीरीज। कल एक होमवर्क दिया था, क्वेश्चन ये था, क्वेश्चन ये था होमवर्क का क्वेश्चन इस तरीके से। This disc is said to pure rolling. ये जो डिस्क है वो प्योर रोलिंग में होगा। एक केस, एक केस था रोलिंग विथ स्लिपिंग, ठीक है। हाँ, good morning sir, today is my first class. हाँ, जितने लोगों का फर्स्ट क्लास है, homework both cases degree of freedom zero considering roller redundant. ठीक है, अ, सम्राट अभी बात करते हैं कि क्या है कैसा है। जगमोहन आप कह रहे हैं फाइव एंड सिक्स, चलिए देखते हैं क्या चीजें हैं। अ, जिनकी भी पहली क्लास है वो ध्यान से सुनिए क्या करना है आपको। आज की क्लास का पूरा नोट्स आपके पास होना चाहिए, आज की क्लास आप पूरा सुनेंगे। उसके बाद प्लेलिस्ट बना है, है ना, GATE ACADEMY के यूट्यूब चैनल में प्लेलिस्ट बना है, प्रीवियस तीन लेक्चर ऑलरेडी अपलोडेड हैं, तो आप आज का ही आज मतलब दो दो घंटे के अप्रॉक्स लेक्चर हैं, तो आज के आज ही आप ऑलमोस्ट चीजों को खत्म कर लेंगे, अ, नोट्स बना लेंगे और उसके बाद जैसे आगे जो भी लेक्चर्स होंगे वहां से कंटिन्यू करते चले जाएंगे, है ना। जो जिनकी भी आज पहली क्लास है वो इसी तरीके से फॉलो करेंगे। Looking nice today sir, thank you dear. चलिए शुरू करते हैं। देखो ये क्वेश्चन था, जैसे मैंने बोला इसको ओ बोल दिया, इसको बोल दिया A and this is your B. Now my dear link count करते हैं यहाँ पे। This is your link number one, this is your link number two, this is your link number three and this is your link number four, और ये वापस लिंक नंबर वन होने वाला है। ठीक इस तरीके से। अब देखिए यहां पे अगर देखोगे तो आपके टोटल कितने लिंक आए, चार। टोटल कितने लिंक आ गए, चार, four links. Okay, now number of lower pair one two three, तीन टर्निंग पेयर, ठीक है, J equal to three and one higher pair. यहां पे ये देखिए, ये higher pair H equal to one. ठीक, डिग्री ऑफ फ्रीडम निकालने जाता हूं, F equal to three L minus one, three L minus one means three into three minus two J two into three minus one, that is your three three nine and six one. तो ये आ रहा है degree of freedom two, degree of freedom आ रहा है टू। अब देखिए अगर डिग्री ऑफ फ्रीडम टू आ रहा है और आपने इस केस को माना है, जैसे मैंने बोला इस केस को मान लिया, प्योर रोलिंग का केस मान लिया, किसका केस मान लिया? प्योर रोलिंग का। प्योर रोलिंग का केस है, मतलब this disc is rolling without slipping. Test series कब से मिलेगा सर? टेस्ट सीरीज आ गया डियर, है ना। देखिए जो GATE ACADEMY के स्टूडेंट्स हैं, जो पीडीजीडी हैं, उनको तो आपको मिलने ही वाला है टेस्ट सीरीज। जो नहीं है, मैं एक चीज जरूर कहना चाहूँगा कि आप टेस्ट सीरीज जरूर ज्वाइन कीजिएगा। इस बार टेस्ट सीरीज जो है वो अभी जो फैकल्टीज लॉकडाउन में फंसे हुए हैं, है ना, ऑलमोस्ट मैं खुद तैयार किया हूं पेपर, ठीक है ना, तो पेपर फैकल्टीज रेडी किए हैं, तो काफी अच्छे क्वेश्चंस, काफी मजेदार क्वेश्चन, एंड स्पेशली अगर मैं बात करूँ तो गेट का सिलेबस जो है उसको फोकस करते हुए क्वेश्चंस उसमें डाले गए हैं। ऐसा नहीं है कि रैंडम क्वेश्चंस आपको दिखेंगे, बहुत तरीके से चीजें को उसमें अपन कैरी करते हुए चल रहे हैं। तो मुझे लगता है, और ज्यादा महँगा भी नहीं है, है ना, तो आपको टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहिए, ठीक है। और कूपन कोड भी आ जाएगा मेरा, है ना, उसको यूज करोगे तो फिफ्टीन परसेंट ऑफ भी मिलेगा मेरे ख्याल से, है ना, मैं बता दूँगा वो चीजें। लेकिन अभी अभी आगे बढ़ते हैं इसमें। So first class, first class वाले अभी कंटिन्यू रहेंगे मेरे साथ। रोज राज, ठीक है, आपका नाम ले लिया जी। डिफरेंट टेस्ट सीरीज होगा, हाँ बाईस के लिए डिफरेंट टेस्ट सीरीज होगा। गर्ग अभी तो इक्कीस के लिए फोकस किए हम लोग। uh, मैं क्या कह रहा था, जिनकी भी फर्स्ट क्लास है वो अभी कंटिन्यू रहेंगे और बाकी प्रीवियस तीन लेक्चर ऑलरेडी प्लेलिस्ट बना है, वहाँ से आप लोग करेंगे। मेरे से रॉन्ग हो गया, हाँ ठीक है, चलिए देखते हैं, पता नहीं शायद तुम्हारे ही आंसर सही होगा, देखते हैं, अभी तो बात कर रहे हैं। यहाँ पे डिग्री ऑफ फ्रीडम कितना आया, टू। डिग्री ऑफ फ्रीडम कितना आ रहा है, टू। प्योर रोलिंग का केस मैंने एज्यूम किया फॉर एग्जाम्पल, लेकिन अगर ये प्योर रोलिंग में रहा डियर, ये प्योर रोलिंग में रहा तो ये जो यहाँ पे अगर इनपुट दूँगा मैं, यहाँ पे इनपुट दूँगा तो आउटपुट ये, ये वाला पॉइंट इस तरीके से घूमेगा, ये आगे बढ़ते जाएगा इधर, तो ये बी पॉइंट इधर जाएगा, प्योर रोलिंग। प्योर रोलिंग मतलब क्या हुआ, एक इनपुट में एक आउटपुट मिल रहा है, एक इनपुट में एक आउटपुट मिल रहा है, लेकिन डिग्री ऑफ फ्रीडम कितना आ रहा है, two. It means that this is wrong. Now my dear, यहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग limit, limit of Kutzbach equation, limits of Kutzbach equation, ठीक, limit of, limits of Kutzbach equation. Good morning everyone, good morning everyone, ठीक है, चलिए चलिए नरेंद्र यहाँ पे है ना, मैं क्या बोला, जितने लोग हैं कल तक, कल तक तो मेरा स्टेटमेंट था कि प्योर रोलिंग पहले अपन मान लेंगे, है ना, प्योर रोलिंग मान लेंगे, उसके बाद वहाँ जो डिग्री ऑफ फ्रीडम होगा स्लिपिंग में उससे वन प्लस कर देंगे। लेकिन यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो, ये प्योर रोलिंग में मैंने माना, मैं जैसे फॉलो करता था वैसे ही फॉलो किया। फॉलो करने के बाद डिग्री ऑफ फ्रीडम के फॉर्मूला से मुझे मिल रहा था टू, लेकिन एक्चुअली अगर मैं देख रहा हूं, एक्चुअली अगर देख रहा हूं तो यहाँ पे डिग्री ऑफ फ्रीडम कितना आ रहा है, वन। मतलब जो बी पॉइंट का मोशन है that is nothing but linear, इस तरीके से मोशन है। इसको कई तरीके से मैं शो कर सकता हूं, है ना। मैं चाहूं तो इस तरीके से शो कर सकता हूं कि ये ऐसा हो गया भाई, ये इस तरीके से, ये देखो, अगर, अगर मैं बोला कि ये हुआ ओ, ये हुआ ए, ये हो गया बी। अब देखिए बी पॉइंट जैसे ही यहाँ पे इनपुट दूँगा, जैसे ही इनपुट दूँगा, क्या बी लीनियर मोशन करेगा इधर, है ना, लीनियर मोशन करेगा जैसे यहाँ पे कर रहा था, जैसे वहाँ पे कर रहा था, सिमिलरली। ठीक, दूसरा तरीका मैंने बोला था एक हायर पेयर दो लोअर पेयर से रिप्लेस होगा, उससे भी रिप्लेस करके देख सकते हो इस तरीके से कि यहाँ पे हायर पेयर को मैं लोअर पेयर से रिप्लेस कर रहा हूँ। अगर मैंने इस तरीके से रिप्लेस किया यहाँ पे, एक यहाँ पे और एक ये, मतलब ये हायर पेयर अब इस तरीके से रिप्लेस होने वाला है। ठीक है, सो ये वाला जो पॉइंट है, ये वाला जो पॉइंट है, ठीक है, ये इधर ही मोशन करेगा, ये इधर ही मोशन करेगा। एक्चुअली अगर मैं बात करूँ तो मैं बात कर रहा हूँ कि बी पॉइंट लीनियर मोशन करेगा एक इनपुट की वजह से, ठीक है ना। अब लीनियर मोशन कर रहा है, ये दिख रहा है, साफ-साफ मुझे दिख रहा है कि यहाँ पे डिग्री ऑफ फ्रीडम कितना होना चाहिए, one. So F actual should be one, F actual should be one. कब? जब प्योर रोलिंग में रहेगा तब, प्योर रोलिंग में रहेगा तब। लेकिन अब रोलिंग विद स्लिपिंग होगा तब एक डिग्री ऑफ फ्रीडम बढ़ेगा। मतलब ये जो कंडीशन था ना, ये रोलिंग विद स्लिपिंग के कंडीशन में दिया ये आंसर। मतलब मुझे एक समझ, एक चीज समझ में आ रहा है, मैं दो ईयर का स्टूडेंट हूँ सर, ठीक है, हाँ सर, मतलब सेकेंड ईयर का स्टूडेंट हो, ठीक है, अभी पढ़ो आप लोग के उसमें है सिलेबस में theory of machine. If friction between roller and floor होगा तो फिर डिग्री ऑफ फ्रीडम कितना होगा सर? हाँ अरुण, आ रहा हूँ उसी बात पे, ठीक। लिंक नंबर फोर रिडंडेंट है ना सर? नहीं, नहीं है। Good morning, good morning everyone, ठीक है। ये, ये इरेज कर रहा हूँ, हायर पेयर लोअर पेयर आज और बताऊँगा मैं, इक्विवेलेंट मैकेनिज्म के बारे में मैं बात करूँगा, ठीक है ना। चलिए यहाँ पे मैं बोला कि भाई आपका डिग्री ऑफ फ्रीडम टू आ रहा था नॉर्मली जो केस लेकर अपन चल रहे थे, लेकिन एक्चुअली अगर प्योर रोलिंग में रहेगा तो actual degree of freedom is one. Actual degree of freedom pure rolling के केस में, प्योर रोलिंग के केस में आपका डिग्री ऑफ फ्रीडम वन होगा, F actual for particular this condition, ये वन होने वाला है। अगर रोलिंग, रोलिंग विद स्लिपिंग रहा, रोलिंग विद स्लिपिंग रहा, रोलिंग विद स्लिपिंग रहा, with slipping then definitely इसका डिग्री ऑफ फ्रीडम आपका कितना हो जाएगा, that will be equal to 1 plus 1 2, 1 plus 1 2। यहां तक तो ठीक है, ये मतलब स्लिपिंग जैसे ही बढ़ता है तो एक डिग्री ऑफ फ्रीडम बढ़ जाएगा, लेकिन हम लोग फॉर्मूला से जब निकाले थे तब तो 2 आ रहा था, तो 2 प्लस 1 करना चाहिए था, लेकिन 1 ही दिख रहा है क्योंकि एक्चुअली, एक्चुअली यहां पे 1 मूव कर रहा था। अब लिमिटेशन ऑफ कुर्ट्ज़बैक इक्वेशन देखिए क्या है, लिमिटेशन क्या है कुर्ट्ज़बैक इक्वेशन का, कि वो आपका जो है ये इसका जो मल्टीपल मोशन होता है, ठीक है ना, लिंक का जो मल्टीपल मोशन पॉसिबल है उसके बारे में बात नहीं करता। लिमिटेशन है ये कुर्ट्ज़बैक का। कुर्ट्ज़बैक इक्वेशन का लिमिटेशन है कि आपका, आपका क्या बोल रहा, ठीक है मैं पढ़ता हूं, आपके कमेंट्स पढ़ता हूं। लिमिटेशन, पहला लिमिटेशन क्या मिला कुर्ट्ज़बैक का, कि मल्टीपल मोशन ऑफ लिंक के बारे में वो बात नहीं करेगा। अगर एक लिंक का मल्टीपल मोशन होगा तो उसमें वो इनकरेक्ट आंसर देगा, इनकरेक्ट आंसर देगा। क्लियर है, ठीक। सो यहां पे अपने को पता चला कि भाई अगर ये प्योर रोलिंग रहेगा तो डिग्री ऑफ फ्रीडम 1 होने वाला है, और अगर विद स्लिपिंग रहेगा तो डिग्री ऑफ फ्रीडम कितना हो जाएगा, 2 हो जाएगा। ये अपने को नोट करके लिखना है और मैं लिमिटेशन लिखाऊंगा, ये लिखो, तब तक मैं आपके कमेंट पढ़ता हूं। हाँ, फ्रिक्शन के बारे में कोई बोल रहा था, फ्रिक्शन के बारे में देखो डियर, प्योर रोलिंग इज पॉसिबल तब जब फ्रिक्शन होगा, और फ्रिक्शन इतना इनफ होना चाहिए कि वहां पे प्योर रोलिंग हो। देखिए प्योर रोलिंग, प्योर रोलिंग तभी पॉसिबल होगा डियर। फॉर एग्जांपल देखिए, अगर मैं इसको घुमाना चाहूंगा, ये आगे बढ़ना चाहिए, ये आगे बढ़ना चाहिए। सो अगर यहां पे फ्रिक्शन नहीं रहेगा, यहां पे फ्रिक्शन नहीं रहेगा तो ये तो यहीं पे स्लिप हो जाएगा ना, यहीं पे स्लिप हो जाएगा। सो फ्रिक्शन प्योर रोलिंग के केस में हमेशा क्या होने वाला है, फ्रिक्शन रहने वाला है। ये पॉइंट याद रखना है, ठीक है ना, अपने को ये ध्यान में रखना है कि हाँ सही है, ठीक है, कि हमें, अ, फ्रिक्शन प्योर रोलिंग के केस में फ्रिक्शन हमेशा रहने वाला है। ये पॉइंट आप नोट करके कॉपी में कहीं लिख लीजिए, मैं आगे और बात करूंगा, ठीक है। बहुत सारा, बहुत सारी जगह पे ऐसे ऐसी बातें बताऊंगा कि भाई ये प्योर रोलिंग आया, फ्रिक्शन है, तब भी क्या-क्या बातें होंगी, ठीक है ना। जैसे लास्ट ईयर 2000, लास्ट ईयर नहीं 2018 में एक क्वेश्चन आ गया था, प्योर रोलिंग केस बस दे दिया था, फ्रिक्शन वगैरह के बारे में बात नहीं किया था। लेकिन प्योर रोलिंग तभी पॉसिबल है जब फ्रिक्शन होगा, स्मूथ सरफेस में रो-, अ, प्योर रोलिंग पॉसिबल नहीं है, ठीक है, ठीक है। सो ये नोट कीजिए, फिर लिमिटेशन के बारे में मैं बात करता हूं और आप लोगों को पढ़ता हूं। इफ फ्रिक्शन होगा तो क्या होगा। अरुण मैंने आपका आंसर कर दिया। लिंक 4 रिडंडेंट है ना सर, लिंक 4 रिडंडेंट, देखिए डियर लिंक 4 को आप अगर रिडंडेंट करते हो, ठीक है ना, तब भी आपका पहले केस में आप आंसर ले आओ, That's okay, ठीक है ना, कि भाई यहाँ पे इसका रोलिंग मोशन को मैं अवॉइड करूँगा, सिर्फ लीनियर मोशन, मतलब ये इसमें कन्वर्ट कर दिया आप, एक्चुअली इसमें कन्वर्ट कर दिया, तब आंसर आ जाएगा। लेकिन, अ, अगर मैं बात करूँ कि उसके बाद विथ स्लिपिंग के बारे में भी तो बात कर रहा हूँ, विथ स्लिपिंग के बारे में भी बात कर रहा हूँ, तो इसको रिडंडेंसी, रिडंडेंसी यहाँ पे वन काउंट कर सकते हैं। यस नरेंद्र, ठीक, yes understood. Good morning sir, Sharma sir, मतलब आप लाइव हैं, देख रहे हैं, मैं लाइव हूँ, आप देख रहे हैं, ठीक है। आ, सर अगर रोलर को रिडंडेंट ले तो डिग्री आएगा ना? हाँ, क्योंकि रोलर, सम्राट मैंने आंसर कर दिया, ठीक है, वही लीनियर मोशन को कंसीडर करके यहाँ पे इसको रिडंडेंसी काउंट कर रहे हैं आप, ठीक है। रोलर को रिडंडेंसी नहीं ले सकते। सुजीत चौहान, मैंने आंसर किया कि रिडंडेंसी आप कंसीडर किए, आप रिडंडेंसी इसका कंसीडर किए, है ना, तब डिग्री ऑफ फ्रीडम वन आया। लेकिन अगर रिडंडेंसी मैंने कंसीडर किया तो रोलिंग विद स्लिपिंग वाले केस में मैं फंस जाऊँगा, समझ में आ रहा है, रोलिंग विद स्लिपिंग में मैं फंस जाऊँगा। Sir what is the degree of freedom when link three is eccentrically connected with the roller? Anirudh ये पूछा, सर जी मेरा सही है, ठीक है, yes sir understood, good morning sir, good morning. Sir आपने बताया था कि थ्योरेटिकली जीरो होगा फ्रिक्शन प्योर रोलिंग में, फ्रिक्शन थ्योरेटिकली जीरो होगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पे पॉइंट ऑफ कांटेक्ट में, पॉइंट ऑफ कांटेक्ट में वेलोसिटी जीरो होता है, लेकिन एक्चुअली क्या होगा, there will be practically तो फ्रिक्शन तो है ना भाई, फ्रिक्शन तो है, और प्योर रोलिंग ऐसा, अ, पॉसिबल नहीं है, वो पॉइंट ऑफ कांटेक्ट में जो वेलोसिटी जीरो होता है इस वजह से। और लेकिन अगर वो स्मूथ सरफेस रहेगा, अगर वो स्मूथ सरफेस रहेगा then वहाँ पे वो क्या होगा, अ, स्लिप, स्लिप होना शुरू हो जाएगा, ठीक। But sir statement rolling with friction pure rolling, ठीक है। अ, सर, हाँ नलिन गर्ग, मैं बोला क्या बताया आपको, समझ में आया जी सर, देख रहा हूँ, हाँ ठीक है वेणु सर। अब बट सर स्टेटमेंट में, हाँ ठीक है sir. By chance do you know anything about, uh, MTech dear, वो सारी बातें बाद में, ठीक है, ठीक है। नोट, ये, ये नोट करने के बाद नीचे लिखिए एक नोट, लिख, लिखिए नीचे नोट। बहुत सारी बातें करने वाला हूँ आज, लिमिटेशन ऑफ कुर्ट्ज़बैक, उसके बाद ही मैं ग्रबलर क्राइटेरिया में जा सकता हूँ, ठीक है। सर एक्चुअल में ball X and Z direction में मूव कर सकता है, प्लेनर है, प्लेनर है तो आप जेड डायरेक्शन के बारे में बात नहीं कर सकते, ये आप इस डायरेक्शन के बारे में बात कर रहे हैं, जेड डायरेक्शन। अगर मैं फ्री रखूँगा, फ्री रखूँगा तो ball will have two degree of freedom because that will be the higher pair, ठीक। कौन बोला है ये? अ, आंसू, है ना, कल बात किया था ना कि हायर पेयर में दो डिग्री ऑफ फ्रीडम होगा, कि भाई ये इस तरीके से भी मोशन करने में पॉसिबल होगा, लेकिन उसके लिए ये वाला जो टर्निंग पेयर है ए और बी का, वो निकाल के अलग करना पड़ेगा, तभी होगा, ठीक है।
पर काइनेटिक फ्रिक्शन जीरो होगा ना, यस, ठीक है ना, लेकिन एक्चुअली नहीं होता, वहाँ रोलिंग रेजिस्टेंस आता है, प्योर रोलिंग में रोलिंग रेजिस्टेंस आता है। I think first lecture या सेकंड लेक्चर में मैंने बात किया है, ठीक है ना, आप लोग देखना क्या है। ये, ये नोट कर लिए, ये नोट कर लिए, लिखिए नोट नीचे, लिखिए नोट, लिखिए note. Kurzbach equation, Kurzbach equation does not consider, Kurzbach equation does not consider multiple motion of links. Ramesh Chauhan, आपको समझ में आया क्या? सर स्पीड इंक्रीज कीजिए। अब ऐसे ही चलेगा डियर, है ना, आराम से चलेंगे, ऐसा नहीं है कि एकदम, अ, भगा देंगे, ठीक है। लिखिए, लिखिए। Kurzbach equation does not consider multiple motion of a link, multiple motion of a link, multiple motion of a link, ठीक। अब देखिए अगला क्वेश्चन, एक क्वेश्चन और देखते हैं इस तरीके से। अच्छा, इसी में, इसी क्वेश्चन में एक छोटा सा बदलाव करना चाहूँगा, है ना, छोटा सा बदलाव। मैंने बोला कि O A B is a single link. Listen here guys, जितने, जितने लोग ये लेक्चर देख रहे हैं, अभी मैं पहले क्वेश्चन के बारे में बात किया, अब इसी में मैं ओ ए बी इस तरीके से बोला, सिंगल लिंक हो गया, ओ ए बी अगर सिंगल लिंक हो गया तो डिग्री ऑफ फ्रीडम कितना होगा? सर नोट नहीं समझ आया। नोट यही है डियर कि यहाँ पे ये जो मल्टीपल मोशन है, मल्टीपल मोशन मतलब that can be also linear motion. अगर प्योर रोलिंग में रहेगा तो प्योर रोलिंग में v equal to क्या हो जाएगा, ओमेगा आर। लेकिन अगर स्लिपिंग हुआ साथ के साथ, ठीक, तो ये नहीं होने वाला, मतलब वहाँ पे दो चीजें पॉसिबिलिटीज है, दो चीजें पॉसिबिलिटीज है, प्योर रोलिंग, दूसरा रोलिंग विथ स्लिपिंग, ठीक। तो उसके बारे में वो कंसिडर नहीं कर पाता, कौन, कुर्ट्ज़बैक इक्वेशन, ठीक है। हम्म, अरुण निषाद, इसका आंसर आपने, अ, किया है जीरो, इसका, इसका आंसर कीजिए।
Sir I am first second sem student, can I study this? हाँ हाँ, पढ़, पढ़ सकते हैं यार, है ना, अभी टाइम का यूज कर सकते हैं। जिस तरीके से मैं बात करते जाऊंगा एकदम बेसिक से ही बात करूंगा, कोई एक्स्ट्रा चीज मतलब ऐसा नहीं है कि मैं नहीं मान के चल रहा हूं कि आपको कुछ आता है, ठीक है ना। मैं जीरो लेवल से ही चीजें शुरू किया हूं फर्स्ट लेक्चर से, ठीक है। चलिए आंसर, आंसर कीजिए। आंसू आपको समझ में आया क्या बोला मैं? सर रिडंडेंट खत्म हो गया। हाँ रिडंडेंट खत्म हो गया, बहुत सारी बातें किया। रमेश कुमार चौहान इसका बोल रहे हैं degree of freedom one one one. चलिए देखते हैं, ये हो गया लिंक नंबर वन, ये हो गया link number two, O A B is a single link, ये हो गया लिंक नंबर थ्री और ये वापस लिंक नंबर वन। सो टोटल कितने लिंक हो गए? तीन। नंबर ऑफ ज्वाइंट वन। क्या किसी ने इसको काउंट किया क्या? अगर किसी ने इसको काउंट किया तो वो गलती कर गया। क्यों? क्योंकि वो टर्निंग पेयर नहीं है ना भाई। अगर O A B is a single link तो वो टर्निंग पेयर नहीं हो सकता। अगर ये टर्निंग पेयर है तो ये दोनों O A B is not single link, ये टर्निंग पेयर नहीं है, ये टर्निंग पेयर नहीं है। वन टू आपके दो लोअर पेयर है और एक हायर पेयर हुआ। So degree of freedom that is your three into two minus two into two minus one. So that is your three two जा सिक्स माइनस, uh, टू टू जा four minus one. So six minus four minus one equal to one. Degree of freedom कितना आ रहा है? वन। मतलब एक इनपुट दूंगा तो एक आउटपुट मिलना चाहिए, लेकिन ऐसा है क्या? ऐसा है क्या कि यहां पे अगर इनपुट दोगे, यहां पे अगर इनपुट दोगे तो क्या आउटपुट मिलेगा? क्या आउटपुट मिलेगा? नहीं। क्यों? क्योंकि ये वाला एंगल तो चेंज नहीं होने वाला ना भाई, ये वाला, ये वाला जो एंगल है ये चेंज नहीं होने वाला। मतलब ना तो ये आगे बढ़ेगा ना तो इधर आने वाला। अगर मैं वापस इसको इधर घुमाऊंगा तो ये ऊपर उड़ जाएगा, क्योंकि ये एंगल चेंज नहीं होगा। जैसे कि मैंने बोला कि एक पोजीशन यहाँ पे, आ, आगे तो जाएगा नहीं, अगर मैं ऊपर इधर लाया तो इस तरीके से कुछ आ जाएगा, ये हवा में आ जाएगा, मतलब मैकेनिज्म नहीं रहेगा, ये पेयर ब्रेक कर देगा। समझ पा रहे हैं क्या? क्योंकि ये एंगल हमेशा क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। So again here actual degree of freedom should be, actual degree of freedom should be zero, actual degree of freedom should be zero. ठीक, Zero for pure rolling and one for slipping in this case. Slipping भी होगा, है ना, स्लिपिंग भी होगा, तब भी मैं कुछ नहीं कह सकता, क्योंकि मुझे अगर मैंने बोला कि इसी को स्लिपिंग के लिए दे दिया, इसी को इनपुट दे रहा हूं, या इसी को, अ, आप बोल रहे हो कि, अ, नरेंद्र आपकी बात मैं मानते हुए मैं बोलता हूं कि इसी को इनपुट देता हूं, ये रोलिंग विद स्लिपिंग है, ये रोलिंग विद स्लिपिंग है, यहीं पे स्लिप हो रहा है, इसको इनपुट देता हूं, लेकिन आउटपुट कुछ मिलने वाला है क्या? नहीं मिलेगा। मतलब degree of freedom will be always zero in this particular case. ठीक, कौन सा लोअर पेयर कह रहे हो सुजीत? अ, कहाँ गया, कहाँ गया, कौन कौन क्या बोल रहे हो sir? Zero four one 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 नहीं आया sir. Dream girl how सब वन से नहीं समझ आया, there is redundant rolling hence degree of freedom is zero. देखो यहाँ पे, यहाँ पे ये रोलर का ना कोई यूज नहीं रह जाएगा। आप, आप अगर इसको वन लिंक मान रहे हो, वन लिंक मान रहे हो मतलब this angle should be always this, ऐसा ही रहने वाला है। यहाँ पे आप स्लाइडर भी लगा दोगे तब भी ये बी पॉइंट ना तो इधर मूव करने वाला है और ना ही इधर मूव करने वाला है, दोनों तरफ कहीं पे भी मूव नहीं करेगा। It means that there should be degree of freedom will be zero. हाँ सर, लोअर पेयर में कन्वर्ट कर दे तो हाँ, तब, तब कुछ ना कुछ चीजें अपने को वहां पे देखने को मिलेगी, देखने को मिलेगी लोअर पेयर में कन्वर्ट करेंगे तो। बट, बट अगेन, अगेन उसको हम डिफाइन नहीं कर पाएंगे, है ना, कि लोअर पेयर, लोअर पेयर में अपन कन्वर्ट कर दिए कि आप कह रहे हैं कौन है, टेक्निकल स्टडी, जीरो आएगा डिग्री ऑफ फ्रीडम, ठीक है, है ना। आप लोअर पेयर में अगर कन्वर्ट कर दिए इस तरीके से, इससे पहले बताया था मैं कहीं, ये यही ले लो, ठीक है ना, ये हायर पेयर को एक सिंगल लोअर पेयर में ही, मतलब जस्ट क्यों, क्योंकि मोशन सेम है। ये इक्विवेलेंट मैकेनिज्म में नहीं आएगा भाई, ये इक्विवेलेंट मैकेनिज्म में नहीं आएगा, अभी इक्विवेलेंट मैकेनिज्म में मैं बताने वाला हूं। तो ऐसी क्वेश्चन में ही हाई पेयर को दो लोअर पेयर में बदल दे तो डिग्री ऑफ फ्रीडम वन होगा। हाँ, इस क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन में बदल जाएगा। क्यों? क्योंकि इस तरीके से मैं चेंज कर दूंगा तो ये घूमेगा, ये घूमेगा तो इसका एंगल तो सेम रहेगा और ये पोजीशन चेंज होगा, ये पोजीशन चेंज होगा, ठीक। मतलब क्या समझ में आ रहा है? कुर्ट्ज़बैक इक्वेशन ये नहीं बता पाएगा डिग्री ऑफ फ्रीडम, ये डिग्री ऑफ फ्रीडम का ये नहीं बता पाएगा कि अगर लोअर पेयर और हायर पेयर में कन्वर्जन हुआ सेम इंस्टेंटेनियस के लिए। समझ, समझिएगा इस बात को, मतलब इसी पर्टिकुलर इंस्टेंटेनियस, इसी पर्टिकुलर इंस्टेंट के लिए अगर मैं लोअर पेयर में कन्वर्ट करता हूं इसको, ठीक है ना, हायर पेयर को अगर लोअर पेयर में कन्वर्ट करता हूं, है ना, तो वो आपका करेक्ट आंसर नहीं देगा। कौन? कुर्ट्ज़बैक इक्वेशन, ठीक है ना, वही मैकेनिज्म का करेक्ट आंसर नहीं देगा। लिखिए नोट, Sir degree of freedom negative हो सकता है, यस हो सकता है नीतीश, मैं बताया हूं डियर, जिनकी भी पहली क्लास है, जिनकी भी पहली क्लास है, है ना, आ, वो पहले के तीन क्लासेस फॉलो करेंगे। आज मेरे साथ चलिए, जितना नहीं समझ में आता होल्ड करके बस चलते रहिए, है ना। जो रेगुलर हैं अभी तक के क्लास में, पिछले तीन क्लास जो ऑलरेडी अटेंड कर चुके हैं और आज चौथी क्लास जो अटेंड कर रहे हैं, है ना, उनको नहीं समझ में आता वो जरूर यहाँ पे पूछिए। और जो आज पहली क्लास, जैसे कई लोग लिख रहे हैं कि सर डिग्री ऑफ फ्रीडम वन कैसे होता है, क्या है, लोअर पेयर किस तरीके से है, है ना, तो वो सारी बातें मैं प्रीवियस क्लास में ऑलरेडी कर चुका हूं। बता रहे हैं सर, यस कल का क्वेश्चन ही बता रहा हूं मैं। Always because angle is constant throughout, yes Narendra. Negative हो सकता है सर, यहाँ भी लोअर पेयर करके दिखाई, लोअर पेयर मैं दिखाता हूं डियर, है ना, यहाँ पे लोअर पेयर तो ये सिंपल दिख रहा है ना, सेंटर से अपन नीचे ले आएंगे, मैं बताया ही हूं, है ना, नो प्रॉब्लम सर। ठीक, कल का ही क्वेश्चन करा रहा था। लिखिए लिमिटेशन में कुर्ट्ज़बैक का note, if higher pair, if higher pair converted into lower pair, converted into lower pair, Kurzbach equation, if higher pair converted into lower pair, comma, Kurzbach equation does not give correct degree of freedom, does not give correct degree of freedom. अच्छा विनय, आप कह रहे हैं आप रेगुलर हैं, आप कह रहे हैं एंगल वाला समझ में नहीं आ रहा है, ये एंगल क्या है, ये एंगल क्या है? फॉर एग्जांपल मैंने बोला यार इस तरीके से मैं इसको कंसिडर करता हूं, ये देखिए यहां पे टर्निंग पेयर नहीं है ना, मैंने क्या किया, एक ऐसा सीधा रॉड था उसको ऐसा बेंड कर दिया, ठीक, बेंड कर दिया, मतलब अब अगर मैं बोला कि इसको मुझे ले जाना है तो ये हमेशा ऐसा ही रहेगा, ये घूम नहीं सकता। मतलब ये वाला जो एंगल दिख रहा है ना दोनों के बीच में, यहां से लेके यहां तक ये एंगल दिख रहा है, that will be always same, ये हमेशा सेम रहने वाला है। अगर सेम रहेगा तो ये आगे नहीं बढ़ेगा। अगर मैं इसको अपोजिट डायरेक्शन में ले गया, जैसे ब्लैक पिन का यूज किया था मैं अपोजिट डायरेक्शन में ले गया, कहां गया ब्लैक, इधर ले गया, तो क्या होगा, ये पेयर ब्रेक कर देगा, मतलब डिग्री ऑफ फ्रीडम जीरो आने वाला है। ठीक, लोअर पेयर में कैसे चेंज करेंगे, कल भी बताया था, आज भी बताऊंगा, wait and watch. Sir I think double parallelogram, yes, उसी पे आ रहा हूं, उसी पे आ रहा हूं। अभी इतना ही नहीं है, मेरे ख्याल से जितने अभी देख रहे हैं ना, हर, अ, मुझे लगता है कि, अ, कुछ चीजें आप लोगों को पता थी, लेकिन बहुत सारी चीजें अभी मैं बताते जा रहा हूं, ठीक है ना। लास्ट तीन क्लास और ये चौथी क्लास। आगे देखिए एक क्वेश्चन और, ये पैरेललोग्राम के बारे में बात कर रहे हैं तो वही लेता हूं मैं। लिमिटेशन बहुत है कुर्ट्ज़बैक इक्वेशन में, उसमें भी हम लोग बहुत कम चीजें ही पढ़ते हैं। O A B C D E, and here A C is a single link, is a single link, एक सिंगल लिंक है। अगर इसका डिग्री ऑफ फ्रीडम निकालने जाऊंगा, degree of freedom this is nothing but a parallelogram, ठीक। अगर मैं डिग्री ऑफ फ्रीडम निकालने जाऊंगा तो क्या हो जाएगा, लिंक नंबर वन टू, ये ए सी is single link, मतलब लिंक नंबर थ्री हो गया, ये हो गया लिंक नंबर फोर, ये हो गया लिंक नंबर फाइव, बाकी तो ये वन वन है, वन वन फिक्स लिंक। क्लियर है यहां तक, ये तो करते आए हैं। So total number of link कितने हो गए, five. Total number of link कितने हो गए, फाइव। Now number of turning pair और लोअर जो, uh, लोअर पेयर that is वो वन टू, यहां पे ये लोअर पेयर होगा, लोअर पेयर होगा तभी तो ये, अ, यहां पे कनेक्टेड रहेगा ना, ठीक। ये और ये लिंक सेम है, मतलब A C is a single link but B D is different link, तो यहां पे ये टर्निंग पेयर रहेगा, ठीक। So one two three four five six, so J equal to six, ठीक। अब डिग्री ऑफ फ्रीडम अगर मैं निकालने जाऊंगा तो F equal to three L minus one, three into four minus two J, that is what two into six, तो ये हो गया आपका twelve, twelve equal to zero. Degree of freedom कितना आ रहा है, जीरो। लेकिन, लेकिन अगर मैं इसको घुमाऊंगा, ये भी घूमेगा और ये भी घूमेगा, मतलब आप इनपुट दोगे एक पर्टिकुलर इनपुट में एक पर्टिकुलर आउटपुट मिलने वाला है। Again limitation of Kurzbach. Kurzbach equation आपका जो मैकेनिज्म है उसके ज्योमेट्री के बारे में बात नहीं करता, क्योंकि इसी क्वेश्चन को क्या ये नोट कर लियो, ये नोट कर लियो, नोट करो उसके बाद मैं बताता हूं, ये नोट करो उसके बाद मैं बताता हूं। सर आप क्वेश्चन बहुत करते हो इसलिए सेशन और ज्यादा अच्छा लगता है। हाँ हाँ डियर सर, थ्योरी नहीं पढ़ाओगे? थ्योरी पढ़ा रहा हूं यार। इज ऑल दिस लिमिटेशन? हाँ नहीं, एस एस रतन में लिमिटेशन नहीं दे रखा है, ना ही आपके खुर्मी साहब में लिमिटेशन दे रखा है। भाई अगर किताब में ही सारी चीजें रहती तो मैं क्यों खड़ा रहता यहाँ पे।
ठीक है ना। मैं हूँ, है ना, ताकि आपको कुछ ऐसी चीजें बता सकूँ जो किताब में नहीं है, ठीक है। सर क्या loop criteria method everywhere, loop criteria method में कल एक नोट लिखवाया था डियर नीतीश कि that is valid for the only lower pair mechanism या लिंकेज, है ना। लोअर पेयर मैकेनिज्म कौन सा, जिसमें सारे पेयर लोअर पेयर होंगे, उसी को लोअर पेयर मैकेनिज्म बोलते हैं, ठीक है। हाँ, इसका आंसर बहुत लोगों ने वन वन और नीतीश आपने माइनस वन दिया क्योंकि आपने इसको रिडंडेंट माना होगा नीतीश, इसको रिडंडेंट माना होगा, इसलिए आपने माइनस वन एफ आर करके आपने इसको माइनस वन दे दिया। लेकिन एक्चुअली ऐसा नहीं है ना यार, अगर पैरेलल लिंक रहेंगे तो इनपुट दूँगा तो आउटपुट मिलेगा, ठीक। मेरे ख्याल से ये वाला पोर्शन नोट कर लियो न्यू स्टूडेंट सर। जितने भी नए स्टूडेंट हैं, जितने भी नए स्टूडेंट हैं वो साथ के साथ आज चलना है भाई। I have question is question is solve loop rule, I get two degree of freedom और is get degree of freedom as you get now is zero. वही कह रहा हूँ मैं, एक बार देखिए होगा क्या कि किसी पर्टिकुलर सिचुएशन में वो वैलिड हो जाएगा, किसी पर्टिकुलर सिचुएशन में नहीं होगा। But loop criteria, remember this one, loop criteria is valid for the only, only for the lower pair mechanism, ठीक। मैं कल ही लिखवाया था इस चीज को, वो आपको कहीं पे दिख जाएगा कि हाँ भाई यहाँ पे सही आ गया। अगर मैं बोला कि, अ, हायर पेयर का दूसरा एग्जांपल दे दूँगा, वहाँ पे फंस जाओगे, वो उससे नहीं आएगा, ठीक है ना। तो कहीं पे सही आएगा, कहीं पे नहीं आएगा। चल, अरे ऑनलाइन हेमंत साहब ऑनलाइन, अ, किताबें मिल जाती है यार बहुत सारी, है ना। यस डन। चलिए चलिए चलिए, अब देखिए मैं बोला कि इसमें डिग्री ऑफ फ्रीडम, अ, जीरो आ रहा है, बट एक्चुअली, एक्चुअली अगर इनपुट दोगे तो आउटपुट मिल रहा है, मतलब F actual, F actual equal to कितना आ गया one, F actual equal to कितना आ गया वन, ठीक। अगर इसी को, इसी क्वेश्चन को मैं बोला इस तरीके से रहा, ये number of links are same only, ये अब पैरेलल नहीं रहा, ये था ओ ए बी सी, D and E. Now my dear, again AC is a single link, again AC is the single link. मतलब आपका अगर मैं लिंक काउंट करूंगा तो सेम आएगा 1 2, ये हो गया 3, ये हो गया 4 और ये हो गया 5। So total number of link आ गया 5, number of joint lower pair 1 2 3 4 5 6, so J equal to 6। अगर डिग्री ऑफ फ्रीडम निकालूंगा अब, सो एफ इक्वल टू कितना आ जाएगा three L minus one, that is your three five, um, ये हो जाएगा 4 and two into six equal to 0। And अभी करेक्ट है, अभी करेक्ट है। अगर यहां पे इनपुट दोगे तो ये रोक देगा, output will be 0, output will be 0, मतलब इसका degree of freedom will be 0, इसका degree of freedom will be 0। मतलब एक चीज और समझ में आ रहा है कि Kurzbach equation, Kurzbach equation mechanism के ज्योमेट्री के बारे में बात नहीं करता। यहां पे पैरेलल लिंक्स थे, यहां पे पैरेलल लिंक्स थे, यहां पे पैरेलल लिंक नहीं है, यहां पे पैरेलल लिंक नहीं है। मतलब कुर्ट्सबैक इक्वेशन ज्योमेट्री के बारे में बात नहीं करता। अ, लाइन साफ नहीं दिखता सर, कौन सा? एक minute, your teaching is very well sir, thank you dear. This example to lower turning pair, कौन सा एग्जांपल कह रहे हो Narendra? Why can't you, you can't use loop rule, बताया लूप रूल का फंडा, ठीक। सर, अ, इंक से नहीं दिख रहा है, अच्छा इससे प्रॉब्लम हो रहा है क्या? एक मिनट मैं पेन चेंज कर दे रहा हूं सर। मार्कर लाइट, हाँ ठीक है, मतलब सबको प्रॉब्लम आ रहा है, अब ठीक है, ठीक है। सो मैं बोला कि भाई इस समय, इस समय कैसा था कि यहां पे सारे लिंक्स, ये वाला लिंक मतलब link number 2, 4 and 5 parallel थे, इसमें आपका ये पैरेलल नहीं है, ये पैरेलल नहीं है, मतलब आपका जो ज्योमेट्री है मैकेनिज्म, भाई दोनों तो सेम था ना, number of link number of joint भी सेम है, ज्योमेट्री बस अलग है, ये पैरेलल है, ये पैरेलल नहीं है, पैरेलल नहीं है तब डिग्री ऑफ फ्रीडम 0 आया जो कि करेक्ट है, जब पैरेलल है तो डिग्री ऑफ फ्रीडम 0 आ रहा था जो कि इनकरेक्ट था। लिखिए लिमिटेशन ऑफ कुर्ट्सबैक में एक पॉइंट और लिखिए sir, link A B and link B C are different links, then उसके बाद तो आप अलग काउंट करोगे, उसके बाद अलग काउंट करोगे। अगर ये अलग लिंक हो गया और ये अलग लिंक हो गया है ना, तो आप अलग काउंट करोगे उन चीजों को। आता हूं उस पर, ठीक है ना, करके देखेंगे कि क्या होगा। पहले यहां से लिखना शुरू करते हैं। लिखिए लिमिटेशन ऑफ कुर्ट्सबैक इक्वेशन में, लिखिए Kurzbach equation does not consider, Kurzbach equation does not consider Kurzbach equation does not consider geometry of geometry of mechanism. Good morning dear. Geometry of mechanism. ठीक, आपको कई जगह इस तरीके से भी देखने को मिलेगा कि जितने भी लिंक पैरेलल रहेंगे, जितने भी लिंक पैरेलल रहेंगे, है ना, तो आप सिर्फ, अगर मैंने बोला यहाँ पे 10 लिंक मैंने पैरेलल डाल दिया, ठीक, और मैं देखूँगा सिर्फ और सिर्फ इनपुट और आउटपुट लिंक, मतलब बाकी जितने भी पैरेलल लिंक रहेंगे बीच के उसको हटा दूँगा। फॉर एग्जांपल इसमें ये वाला जो बीच का लिंक है, इनपुट और आउटपुट पे बस ध्यान दे रहा हूँ, ये वाला लिंक को निकाल के मैंने फेंक दिया, तो कितने हो गए 1 2 3 एंड 4, ज्वाइंट 1 2 3 एंड 4, क्योंकि इसको तो मैंने बाहर फेंक दिया। तब डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या करेक्ट आएगा? यस। तो पैरेलल के केस में आप ऐसा फॉलो कर सकते हो कि आपका जो जितने भी पैरेलल लिंक रहेंगे उसको बाहर कर सकते हैं, ठीक। लेकिन एक्चुअली कुर्ट्ज़बैक इक्वेशन क्या ज्योमेट्री के बारे में बात करता है क्या? नहीं। कोई भी पूछेगा कि कुर्ट्ज़बैक इक्वेशन क्या ज्योमेट्री के बारे में बात करता है, बिल्कुल नहीं, क्योंकि देखो कि सेम मैकेनिज्म, सेम चीजें, उतने ही लिंक्स, सिर्फ और सिर्फ इसको नॉन पैरेलल करने से आपका डिग्री ऑफ फ्रीडम जीरो आ गया और इसको पैरेलल करने से एक्चुअली डिग्री ऑफ फ्रीडम 1 आएगा। क्लियर है? ठीक। Uh, 2 एंड 4 लिंक डिफर क्यों है? क्या कह रहे हो dear? Repeat again last example. चलो ये वहां, वहीं से शुरू करता हूं। अब सही है, ठीक है, मतलब वो मार्कर सही आया। Link A B and link B C are different link then what? हाँ उस पर बात करूँगा। Link 2 and 4, uh, 2 and 4 link differ क्यों है? 2 एंड 4 किसमें? अच्छा इसमें कह रहे हो, इसमें, इसमें मैंने क्या किया, मैं बोल वही बताने की कोशिश कर रहा हूं कि कुर्ट्ज़बैक इक्वेशन में इसको मैं, इसको मैंने क्या किया कि पूरा पैरेलल लिया यार, पूरा पैरेलल लिया, ठीक, पैरेलल लिया, नंबर ऑफ लिंक काउंट कर लिया, नंबर ऑफ ज्वाइंट काउंट कर लिया, डिग्री ऑफ फ्रीडम निकाला, तो वहाँ से पता चला कि जीरो आ रहा है, लेकिन एक्चुअली कैसा है, मोशन मिल रहा है, डिग्री ऑफ फ्रीडम 1 होना चाहिए वहाँ पे, ठीक। तो यहाँ से ये कुर्ट्ज़बैक इक्वेशन इसका सही आंसर नहीं दिया, लेकिन जैसे ही इसी, इसी मैकेनिज्म में मैं इसको नॉन पैरेलल कर दिया, यहाँ पे नॉन पैरेलल कर दिया, तो डिग्री ऑफ फ्रीडम कितना आ गया, जीरो, जो कि सही है, जो कि सही है। तो दोनों केसेस में कैलकुलेशन तो सेम है, दोनों केसेस में degree of freedom by formula zero आ रहा है, लेकिन इस केस में, इस केस में जीरो है सही आंसर, बट इस केस में जीरो नहीं है। इसका मतलब क्या समझ में आया? इसका मतलब समझ में आया कि मैकेनिज्म की ज्योमेट्री को कंसीडर नहीं करता कुर्ट्ज़बैक, ज्योमेट्री को कंसीडर नहीं करता कुर्ट्ज़बैक, ठीक।
बट सर यदि मिडिल वाले को इनपुट ले तब, वही कह रहा हूं, ठीक। किसी ने बोला सर इसको इनपुट लेता हूं तो इसको हटा देना यार, इसको इनपुट ले रहा हूं, इसको आउटपुट। अब मैं बोला कि इसको हटा दो तो एक स्टूडेंट बोलेगा सर इसको इनपुट और इसको आउटपुट ले रहा हूं। अरे तो इसको हटा दे, मैं बोला सिर्फ इनपुट और आउटपुट लेना है। मिडिल को इनपुट ले रहे हो और इसको आउटपुट ले रहे हो तो इसको हटा दो, इसको इनपुट ले रहे हो, इसको आउटपुट ले रहे हो तो इसको हटा दो। सिर्फ इनपुट और आउटपुट पे फोकस करना है पैरेलल के केस में, ठीक है, ठीक है। हम्म, हम्म। सब मोशन रिपीट कर दीजिए, यही यही कह रहा हूं। यहां पे देखो, अगर मैंने बोला कि ये घूम रहा है, ये घूम रहा है, तो ये वाला इधर आएगा, ये वाला भी इधर आएगा, ये वाला भी इधर आएगा। मतलब एक पर्टिकुलर पोजीशन पे ये इस तरीके से यहां कहीं पे, यहां कहीं पे, यहां कहीं पे ऐसा कुछ दिखने वाला रहेगा। दस डिग्री घुमाया तब फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, तो इस तरीके से दिखेगा पैरेलल के केस में। लेकिन क्या उस केस में मिलेगा क्या? ये वाला नॉन पैरेलल के केस में नहीं मिलेगा। सो लिखे क्या, लिखे क्या सर, मिडिल वाले को इनपुट देंगे तो आउटपुट मिलेगा, इसलिए मिडिल वाले को रिडंडेंट नहीं लिए। क्या ये सही है? आपकी मर्जी, आप रिडंडेंट भी लोगे ना तो रिडंडेंट लोगे तो degree of freedom minus one हो जाएगा। यहाँ पे रिडंडेंसी का जो कॉन्सेप्ट है उसको फॉलो करोगे, है ना, so that is your F R equal to one करोगे तो यहाँ पे माइनस वन और बढ़ जाएगा, तो degree of freedom minus one हो जाएगा, जबकि डिग्री ऑफ फ्रीडम वन है। सो इसलिए कुर्ट्ज़बैक इक्वेशन का कोई नियम ये फॉलो नहीं करता। लिखिए, लिखिए भाई, पॉइंट लिख लीजिए। अभी तक बहुत लोगों को कुछ ना कुछ आ रहा है। सर सेकंड लिंक दो को नहीं हटाइए, फर्स्ट लिंक को हटाइए। हाँ हटा दिया, वही आया। पैरेलल वाले में टेस्ट सीरीज क्या आंसर मारेंगे सर? एक्चुअली पैरेलल वाले में actual, actual is the correct, जो एक्चुअल लिखता हूं वो करेक्ट आंसर है। रे कैसी बातें कर रहे हो यार, ये एक्चुअल लिखा, ये गलत हुआ, ये गलत हुआ, ये गलत दिया, कुर्ट्ज़बैक इक्वेशन ने गलत दिया ये आंसर। आवाज नहीं आ रही है? हेलो, आ रही है? हेलो हेलो, ठीक है।
हाँ हाँ ठीक है ठीक है ठीक है, आ रहा है, आ रहा है आवाज। हाँ मैं ये कह रहा था कि ये जो इक्वेशन से आया वो गलत, ऐप एक्चुअल लिखा this is the correct answer, और ये कुर्ट्ज़बैक इक्वेशन से आ रहा था लेकिन ये गलत दिया ना, तो मैं वही समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि कुर्ट्ज़बैक इक्वेशन ज्योमेट्री के बारे में, मैकेनिज्म के ज्योमेट्री के बारे में बात नहीं करता। सेकंड वाले केस में देखिए ज्योमेट्री बस बदल दिया, मैं, मैं बदल दिया, मिडिल वाला link is not parallel to the input output, middle वाला लिंक अभी पैरेलल नहीं है। जैसे ही ये पैरेलल नहीं होगा तो डिग्री ऑफ फ्रीडम जीरो आ रहा है, जो कि करेक्ट है। आप अगर इनपुट देने की कोशिश करेंगे तो ये रोक देगा या ये वाला घूमेगा ही नहीं, तो आउटपुट मिलेगा ही नहीं, that will be zero, degree of freedom will be zero. It means that, it means that, it means that, अरे अब ठीक है, हाँ। और जो लेक्चर आपको है उसमें ऑलरेडी लिंक डाला जा रहा है, आप कमेंट में देखिए, है ना, जो, अ, प्लेलिस्ट बना हुआ है GATE ACADEMY चैनल में, यूट्यूब में जो प्लेलिस्ट बना हुआ है वो उसमें डाल रहे हैं, ठीक है ना, तो उसको आपको फॉलो करना है। वो प्रीवियस लेक्चर है, तीन लेक्चर उसमें है, आज का चौथा लेक्चर है, ठीक है, ठीक है भाई। हम्म, लिख लीजिए, नोट लिख लीजिए, लिख लीजिए। Kurzbach equation does not consider geometry of mechanism, geometry of mechanism. आगे और देखते हैं, एक लिमिटेशन और बताता हूं, अभी देखते रहिए कैसे आएगा। अगर मैं बोला कि इस तरीके से कुछ है, एक क्वेश्चन लिया, देखिए एक ब्लॉक ये है, एक ब्लॉक ये है, अब इसका डिग्री ऑफ फ्रीडम निकालना है। ये ब्लॉक दोनों यहाँ पे रखे हुए हैं, ठीक है ना, ये, ये, अ, ब्लैंक जगह है, ये एक ब्लॉक है पूरा और ये दूसरा ब्लॉक है, ठीक है। इसका डिग्री ऑफ फ्रीडम निकालना है, इसका डिग्री ऑफ फ्रीडम निकालना है। Kurzbach equation always follow in 2D, यस, थ्री डी में भी होता है, टू डी ऑल, सॉरी ऑलवेज बोले थे क्या आशु? नहीं, थ्री डी में भी होता है। पहली क्लास नहीं देखे थे क्या? सॉरी, uh, दूसरी क्लास, दूसरी क्लास में मैं बताया हूं कि थ्री डी में कैसे होता है, लेकिन, लेकिन उसको टू डी के लिए अपन यूज करते हैं प्लेनर मैकेनिज्म के लिए, और वो टू डी में कैसे आया उसके बारे में भी मैंने बात किया है। <clears throat> जो क्वेश्चन अभी दिया हूं उसका डिग्री ऑफ फ्रीडम बताइए भाई। सर क्वेश्चन बताइए जिसमें क्वाटर्नरी लिंक होगा। रोज राज वो ऑलरेडी, अ, बता चुका हूं, है ना। अरे क्वाटर्नरी लिंक वाला क्वेश्चन अपन तो मतलब कब जमाने से कर लिए, ठीक है, प्रीवियस लेक्चर में आप देखोगे। हाँ पक्का कैम एंड फॉलोअर के बारे में बात करेंगे नरेंद्र, जब आएगा तब। थ्री आ रहा है सर, इसका डिग्री ऑफ फ्रीडम बताना है भाई, इसका डिग्री ऑफ फ्रीडम बताना है। ये ब्लॉक है, समझ रहे हैं क्या? ये ब्लॉक है, इस तरीके से ब्लॉक रखे हुए हैं, इस तरीके से है। ये एक ब्लॉक हो गया और ये दूसरा हो गया, ठीक है ना। मतलब इसमें पूरा ये सरफेस कांटेक्ट है, यहां पे भी सरफेस कांटेक्ट है और ये वाले पोर्शन में भी ये पूरा सरफेस कांटेक्ट है, ठीक, सब जगह सरफेस कांटेक्ट है। मतलब अगर मैं लिंक पहले काउंट करता हूं तो this is your fix link, link number one, ठीक। अगर मैं इसको बोला लिंक नंबर टू हुआ, ये, ये क्या हो गया, लिंक नंबर थ्री, ये वापस फिक्स रहा है तो link number one. So one two three, total link कितने हो गए, three. Lower pair that is your, ये वाला पेयर हो गया वन, ये पेयर हो गया टू और ये पेयर हो गया three. So total J equal to three. अगर आप degree of freedom F equal to three L minus one, मतलब three minus three minus one, that is your minus two J three, higher pair तो जीरो है, so it will be three to six six zero. So degree of freedom कितना आ रहा है, जीरो। डिग्री ऑफ फ्रीडम कितना आ रहा है, जीरो, ठीक, जीरो आ रहा है, जीरो आ रहा है, बहुत बढ़िया, जीरो आ रहा है, जीरो आ रहा है, है ना, बिल्कुल सही। अब देखो हायर पेयर, हायर पेयर नहीं है, ये लोअर पेयर है, ये लोअर पेयर है, ठीक है, हायर पेयर नहीं है। अब देखो जैसे ही इसको मैं पुश करूंगा भाई, इसको जैसे ही मैं फोर्स लगाया इसमें, क्या ये ऊपर जाएगा?
ये ऊपर जाएगा, जाएगा पक्का, ठीक। मतलब जैसे ही इसको पुश करूंगा, मैं बोला कि इसको इधर यहां तक लाया तो ये ऊपर उसी के हिसाब से जाएगा, वापस इसी पोजीशन में आऊंगा तो उतना ही वापस आ जाएगा। मतलब मैं एक इनपुट दूंगा तो एक आउटपुट मिलेगा। मतलब इसका आंसर क्या आया, F actual equal to, F actual equal to कितना आ रहा है, वन, डिग्री ऑफ फ्रीडम वन आ रहा है। लेकिन, लेकिन फॉर्मूला तो गलत दिया, फॉर्मूला तो गलत दिया। अब देखो इस फॉर्मूला को यहां पे मॉडिफाई किया जा सकता है। क्यों? क्योंकि ये जो क्वेश्चन है ना आपका, ये जो क्वेश्चन है इसमें ना सिर्फ और सिर्फ स्लाइडिंग मोशन हो रहा है, सिर्फ और सिर्फ स्लाइडिंग मोशन हो रहा है, स्लाइडिंग मोशन हो रहा है। मतलब मैं कह रहा हूं कि ये जो टू डी में है ना डियर, ये वाला जो है अपना टू डी, ये हो गया एक्स, ये हो गया Y, then here only translation and here only translation. Rotation is not allowed, rotation is not allowed, rotation is not allowed, rotation allowed नहीं, ठीक। क्यों? क्योंकि यहां पे ये वाला जब इक्वेशन अपन निकाले थे, ये वाले इक्वेशन की जब बात हो रही थी तब रोटेशन अलाउड था, लेकिन यहां पे तो रोटेशन हो नहीं रहा है, रोटेशन हो नहीं रहा है। तो इस फॉर्मूले को इस तरीके से डिड्यूस कर सकते हैं अपन कि degree of freedom maximum possible motion कितना होगा, two L minus one for mechanism and minus J हो जाएगा। क्यों जे हो जाएगा? देखिए, अच्छा मैं इसको शुरू से थोड़ा सा बता देता हूं, थोड़ा सा बता देता हूं। आपका लोअर पेयर का डिग्री ऑफ फ्रीडम कितना है, वन, हायर पेयर का डिग्री ऑफ फ्रीडम कितना है, टू, ठीक। अगर मैं बात करूं यहां पे मैक्सिमम पॉसिबल मोशन कितना होगा, maximum possible motion, possible motion is two, because rotation is not allowed, because rotation is not allowed. छोटा वाला ब्लॉक का डायग्राम कंसीडर, ये छोटा वाला ब्लॉक नहीं है इसलिए तो मैं लाइन किया था डियर ऋषि रंजन, है ना, ठीक है। चलिए चलिए, यहां पे maximum possible motion is two, so degree of freedom is nothing but maximum possible motion minus restraint. मतलब ये हो गया टू मैक्सिमम पॉसिबल। अगर एक मैकेनिज्म में एल नंबर ऑफ लिंक्स है तो टू एल, लेकिन उसको अगर मैकेनिज्म बनाना है तो वहां पे एक लिंक को फिक्स किए होगे तो टू एल माइनस वन हो गया, माइनस जे का degree of freedom, J is nothing but lower pair को आप जे बोलते हैं, ठीक है। सो आपका इसका डिग्री ऑफ फ्रीडम कितना होगा, डिग्री ऑफ फ्रीडम is one, और मैक्सिमम पॉसिबल मोशन कितना है टू, मतलब रिस्ट्रिक्ट कितने को कर रहा होगा, एक ही, that is minus J. Higher pair का जीरो हो जाएगा। सो यहां पे ये नया फॉर्मूला निकल के आया, कब? जब रोटेशन अलाउड नहीं था। मतलब इस तरीके के क्वेश्चन के लिए आपका ये फॉर्मूला आप इस्तेमाल नहीं करेंगे, आप फॉर्मूला, लेकिन इसमें भी लिमिटेशन दिखाऊंगा मैं, एक बार इसी फॉर्मूला में आपको आंसर मिल जाएगा, दूसरी बार नहीं मिलेगा, आप फंस जाएंगे।
ठीक है ना। सो आप इसमें अभी आंसर नहीं दे रहा है, ये जीरो आ रहा है, ये गलत हो गया। एक्चुअली फॉर्मूला क्या होना चाहिए, F equal to two L minus one minus two J, sorry minus J. अब put the values, F equal to, F equal to कितना आ गया टू, नंबर ऑफ लिंक कितने हैं, और three minus one two minus J, that is your three, so degree of freedom will be one, degree of freedom will be one. ठीक, लिखिए degree of freedom equal to one, ये नोट कीजिए। अगला क्वेश्चन मैं कराता हूं। ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर कीजिए डियर, जितने ज्यादा लोग होंगे उतना ज्यादा मजा आने वाला है। टेलीग्राम ग्रुप भी है, है ना, टेलीग्राम चैनल है मेरा दीपराज चंद्राकर आईआईटी बॉम्बे के नाम से आप सर्च करेंगे आपको लिंक भी मिल जाएगा इसमें, ठीक है ना, चैट बॉक्स में आपको लिंक भी मिल जाएगा, वो ज्वाइन कीजिए। ज्यादा से ज्यादा अपन बातें करेंगे, अपन, अ, कोशिश करेंगे कि इस सब्जेक्ट, ये इतना, अ, अपन बोलते हैं ना कि इस सब्जेक्ट में काफी तकलीफें होती है, लेकिन वो तकलीफ नहीं होगा, सारी बातें कर डालेंगे जो एक किसी भी एग्जाम को निकालने के लिए काफी होगा, ठीक है। <coughs> हाँ नरेंद्र, बिल्कुल सही, एकदम ऐसा नहीं बोल सकते कि वो केमिस्ट्री तो बहुत ही खतरनाक होता था, थ्योरी ऑफ मशीन मजेदार है, थ्योरी ऑफ मशीन मजेदार है। जो भी चीजें हैं, है ना, उसका कहीं ना कहीं, जैसे कि यहाँ पे ओरिएंटेशन चेंज अलाउड नहीं है, रोटेशन अलाउड नहीं है, रोटेशन अलाउड नहीं है, इसलिए फॉर्मूला चेंज हुआ। अब जैसे मैं एक क्वेश्चन दिया आप लोगों को यहाँ पे, जितनी सारी बातें अभी तक किया हूं मैं, वो तो बहुत सारी जगह आपको ऐसा है कि इतना कुछ बोलेंगे भी नहीं लोग, बताएंगे भी नहीं कि ऐसा ऐसा भी होता है। सिर्फ कुर्ज़बैक इक्वेशन, ज्यादा से ज्यादा रिडंडेंसी, फिर खत्म, ठीक है। अभी जो मैं बातें कर रहा हूं वो डिफरेंट चीजें हैं डियर, ठीक है।
सर आपने पूरा डीप लर्निंग दे रहे हैं, बिल्कुल सही है ना, अपन वही कर रहे हैं। सर इस नए फॉर्मूले का क्या काम है? आ, कोई काम नहीं है डियर, अपन समझने की कोशिश कर रहे हैं, कोई काम नहीं है, है ना। मतलब मैं ये बता रहा हूं कि कुर्ज़बैक इक्वेशन जो है ना, कुर्ज़बैक इक्वेशन हम लोग टू डी में ड्राइव, वो उसको लाए थे, डिराइव करना नहीं बोलना, वो एक्सपेरिमेंटली आया है, ठीक है ना। उसको टू डी में अपन लाए थे कि भाई अगर तीन मैक्सिमम मोशन पॉसिबल होगा तो three L minus one minus two J minus H. उसके बाद पता चला कि उसमें रिडंडेंसी भी काउंट होता है, माइनस एफ आर। उसके बाद पता चला कि वो जितना भी पढ़े हैं, है ना, उसमें बहुत सारी चीजें हैं जो कंसिडर नहीं करते हैं, ठीक। उसके बाद पता चल रहा है कि अगर वो टू डी में भी एक रोटेशन को रिस्ट्रिक्ट कर दिया, that is your rotation, एक मोशन को मैंने रिस्ट्रिक्ट कर दिया, that is your rotation को रिस्ट्रिक्ट कर दिया, तो फॉर्मूला, नया फॉर्मूला उस समय थ्री था, यहां पे टू हो जाएगा, उसी के हिसाब से चेंज होगा। Technical studies, you are great sir, thank you dear, thank you sir. आपको भी केमिस्ट्री में, केमिस्ट्री में किसको प्रॉब्लम नहीं हुआ है इनऑर्गेनिक, ठीक है। चलिए चलिए बात करते हैं। मैं कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं डियर, इसमें है ना, किसी ने बोला टेक्निकल स्टडी, आप बोल रहे हैं टू एल माइनस वन कैसे हुआ? आप क्या थ्री एल माइनस वन को समझ पाए थे? मैक्सिमम यहाँ पे, यहाँ पे फोकस कर दीजिए, यहाँ पे फोकस कर दीजिए। यहाँ पे मैक्सिमम पॉसिबल मोशन कितना है? Maximum possible motion is two, maximum possible motion is two. अगर ये मैक्सिमम पॉसिबल मोशन टू हुआ है ना, और आपका किसी भी मैकेनिज्म में नंबर ऑफ, uh, किसी भी चैन में, काइनेमेटिक चैन में number of links is L, तो उसका एल का एक, एक लिंक का मैक्सिमम मोशन यहां पे कितना हो सकता है? दो। इसमें अगर इसको छोड़ा मैं, और रोटेशन अलाउड नहीं है बोला ना, रोटेशन इज नॉट अलाउड, तब की बात कर रहा हूं, तब की बात कर रहा हूं, मतलब ये सब केस हो गया, ठीक है। रोटेशन अलाउड नहीं है, मतलब दो पॉसिबल मोशन है किसी भी एक लिंक का, ठीक। अब उस चैन को, एक चैन को अगर मैकेनिज्म बनाना है तो एक लिंक को फिक्स करोगे, तो भैया ये वाला जो लिंक है, एक लिंक को जो फिक्स किए उसमें मोशन जीरो हो गया, मतलब यहां पे L minus one. तो मैक्सिमम पॉसिबल मोशन, जैसे किसी एक मैकेनिज्म में दस लिंक है तो दस में के से एक को फिक्स किए तो एक का मोशन तो होगा ही नहीं, बचे नौ, नौ में ही मैक्सिमम दो पॉसिबल हो सकते हैं। उसके बाद degree of freedom F equal to क्या होता है, ये हो गया maximum possible motion, maximum possible motion minus minus restraint, अरे बताया हूं यार, माइनस रिस्ट्रेंट। अब रिस्ट्रेंट में यहां पे रिस्ट्रेंट कैसे करोगे कि जो जितने भी लिंक है उसको लोअर पेयर या हायर पेयर से कनेक्ट करोगे। सो, अगर आप लोअर पेयर से कनेक्ट करते हो तो उसका डिग्री ऑफ फ्रीडम वन होता है, हायर पेयर से कनेक्ट करते हो तो उसका डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या होता है, टू होता है। मतलब यहां पे मैक्सिमम पॉसिबल मोशन कितना है, टू। मैक्सिमम पॉसिबल मोशन क्या है, टू। तो हायर पेयर रिस्ट्रिक्ट कितने को करेगा, जीरो को, ठीक। सिमिलरली लोअर पेयर का डिग्री ऑफ फ्रीडम कितना, वन है, मतलब एक डिग्री ऑफ फ्रीडम है, तो रिस्ट्रिक्ट कितने को कर रहा होगा, वन को। तो इसलिए वो हो जाएगा माइनस जे, माइनस जे। ये तो किया, ठीक है।
दो कैसे होगा सर? बता दिया डियर, दो कैसे होगा। अभी भी नहीं समझ में आया प्लीज मैसेज कीजिए, मैं जरूर बात करूंगा। ये वाला क्वेश्चन इधर आप फोकस कर दीजिए, इधर अभी भी नहीं आया, अभी भी नहीं आया, जिनको भी समझ में नहीं आया हाँ ना, प्लीज मैसेज कीजिए, हाँ ना, तभी, अ, इसमें चैट बॉक्स में मुझे दिखेगा, तभी मैं आगे बात कर पाऊंगा। ये वाला क्वेश्चन है, ये वाले क्वेश्चन में क्या है कि यहां पे देखिए, समझिएगा, ये एक बार है रेक्टेंगल बार, ठीक, which is in the rectangular hole. Similarly, this one is the second rectangular bar, which is also in the rectangular hole. Now, my dear, this is frame, this portion is also frame. अब इसका डिग्री ऑफ फ्रीडम अगर निकालना है, इसका डिग्री ऑफ फ्रीडम निकालना है, ठीक। I love you sir, thank you, thank you dear, बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट डील करते हो आप, थैंक यू डियर, ठीक है। चलिए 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 बात करते हैं यहाँ पे। ये हो गया लिंक नंबर वन, ये हो गया लिंक नंबर टू, ये हो गया लिंक नंबर थ्री, ये वापस हो गया लिंक नंबर वन। टोटल कितने लिंक हो गए? थ्री। टोटल कितने लिंक हो गए? Three. Number of joint, number of joint, my dear, number of joint here one sliding pair, here another surface contact, that is your, ठीक है, this also give sliding, ठीक। So one two and three, so total J equal to कितना हो जाएगा? Three. So L equal to three, J equal to three, so degree of freedom higher pair is zero, है ना, और जरूरत भी नहीं है अगर मैं इस फॉर्मूले के बारे में बात करूं, एफ इक्वल टू क्या हो जाएगा? टू एल माइनस वन। क्यों ये टू एल माइनस वन वाला फॉर्मूला लगा रहा हूं? Again here rotation is not allowed. Rotation हो सकता है क्या? नहीं हो सकता ना यार, रोटेशन नहीं हो सकता, इसलिए so, uh, two L minus one minus J, it means that two into L कितना हो गया? थ्री माइनस वन माइनस जे मतलब माइनस थ्री, तो ये हो जाएगा आपका that is your two number of link one two three three, uh, four, ठीक है, uh, three minus one four minus three, degree of freedom is one. Yes, degree of freedom कितना आएगा? वन आएगा, करेक्ट है, करेक्ट है। इसको पुश करोगे ये ऊपर जाएगा, या इसको पुश करोगे तो ये इधर आएगा, तो degree of freedom should be one, ठीक। यहां तक आपने को समझ में आया? आए? कौन बोला? Thank you sir, thank you, thank you dear, thank you everyone. ये कमलेश कुमार आप कह रहे हैं कौन सा सब्जेक्ट हो रहा है? थ्योरी ऑफ मशीन डियर, है ना, कौन सा सब्जेक्ट कह रहा है? अरे ऐसे कैसे होगा भाई?
चलिए एक क्वेश्चन और है ना, एक दो क्वेश्चन, उसके बाद इसमें भी जो लिमिटेशन है उसके बारे में बताऊंगा, देन कोड्स बैक ओवर, फिर ग्रबलर क्राइटेरिया में मैं आ जाऊंगा, ठीक है। यहां पे, यहां पे इधर फोकस कीजिए बोर्ड पे, ये क्वेश्चन है, क्वेश्चन अच्छा पूरा समझ में आने के लिए ये चीजें जरूरी है। ये देखिए इस तरीके से है, उसको ब्लैक से कर देता हूं, ये हो गया, ठीक। यहां पे तीन ब्लॉक रखे हुए हैं डियर, वन, उसके बाद ये इससे कनेक्टेड है, ये हो गया टू, उसके बाद ये इससे कनेक्टेड है, ये हो गया थ्री। तीन ब्लॉक रखे हुए हैं, इसका डिग्री ऑफ फ्रीडम अपने को निकालना है। क्या कह रहे हैं आप? ये आपको प्लेलिस्ट मिल गया डियर, प्लेलिस्ट का लिंक है, उसको आप सेव कर लीजिए जैसा भी है, है ना। वो प्लेलिस्ट बाद में आप ढूंढते मत रहिएगा, उसमें तीन लेक्चर ऑलरेडी सेव है, आज का चौथा लेक्चर भी उसमें चला जाएगा, ठीक है। तो ये काफी हेल्पफुल रहने वाला है।
सिविल की क्लास, अ, कमलेश कुमार प्रतीक सर ले रहे हैं ऑलरेडी। प्रतीक सर, अ, मेरे ख्याल से आज प्रतीक सर का लाइव है क्या सर? अ, आप कम्युनिटी पोस्ट फॉलो करेंगे ना तो आप प्रतीक सर का दिख जाएगा कि क्या चीजें हैं, ठीक, समझ गए पूरा। अच्छा, thank you, thank you dear. Limitation, is this limitation used in GATE exam? Limitation जैसे मैं एक पैरेलल लिंक वाला अपन देखे थे, है ना, पैरेलल लिंक वाला वो आया हुआ है GATE exams में, वो आया हुआ है GATE exams में, तो मैं <clears throat> नहीं कह सकता कुछ, ठीक है। सिविल के क्लास के बारे में मैं बता दिया क्या है, बाकी आप आंसर कर रहे हैं degree of freedom 1 1 1 1, काफी लोगों का आंसर आया, ठीक, ठीक है भाई। यहाँ पे देखते हैं, सबसे पहली बात लिंक काउंट करते हैं, तो यहाँ पे टोटल कितने नंबर ऑफ लिंक है, ये हो गया fix link, link number 1, ये पूरा फिक्स लिंक है, लिंक नंबर 1, ये हो गया लिंक नंबर 2, ये वाला कितना हो गया लिंक नंबर 3, और ये कितना हो गया link number 4। So total number of links are 4। Number of joint 1 2 3 4 and 5। ध्यान से देखिएगा, जो मिस्टेक किए होंगे काउंट करने में, लिंक काउंट करना बहुत सिंपल था, एक फिक्स लिंक था और 3 अलग लिंक दिख रहे हैं साफ साफ, टोटल 4 हो गए, ठीक। ज्वाइंट काउंट करना है मुझे, that is your lower pair, sliding pair, एक हो गया ये वाला 1, ये हो गया 2, भाई ये भी तो नीचे वाले प्लेन से जुड़ा है ना, ये हो गया 3, ये हो जाएगा 4, ये हो जाएगा आपका 5, टोटल कितने हो गए 5, J equal to 5। Now degree of freedom, यहां पे again rotation is not allowed, so वही वाला फॉर्मूला हो जाएगा two L minus one minus, uh, minus J minus J, so ये हो जाएगा two into L, that is your 4 minus 1 minus J, that is your 5। तो ये कितना हो गया आपका, uh, 4, तो 3 जा ये 6 है और ये डिग्री ऑफ फ्रीडम इसका आ गया 1, करेक्ट, बिल्कुल करेक्ट। तो ये, ये क्या हुआ, ये कुर्ट्ज़बैक इक्वेशन ही है, लेकिन ये कुर्ट्ज़बैक इक्वेशन कब, जब 2D में एक मोशन को रोक दिया, that is your rotation, this is your Kurzbach equation. Kurzbach equation उसी के कॉन्सेप्ट से ये है चीजें, Kurzbach equation when rotation is not allowed, rotation is not allowed, तभी ये कुर्ट्ज़बैक इक्वेशन आया, and degree of freedom equal to 1, correct. लेकिन अगेन सब फिर भी बाय ऑब्जर्वेशन भी हम एक बोल सकते हैं, बिल्कुल सही, डायरेक्ट आप एक बोल सकते हो। सर टाइम तो बता दीजिए सर, हमें पता नहीं है। आप कम्युनिटी पोस्ट में जाइए ना कमलेश कुमार, क्या कर रहे हैं डियर, आप इंजीनियर हो यार, आप इंजीनियर हो।
और आपको मैं बोला कम्युनिटी पोस्ट में जाइए तो शायद आप यही ढूंढते रह गए होंगे कि कम्युनिटी पोस्ट कहाँ है। ऐसा ऐसा नहीं होगा ना, ऐसे में तो गड़बड़ है। आज नहीं हो रहा है प्रतीक सर की क्लास, आज नहीं है शायद, मुझे दिखाई नहीं दे रहा है। ठीक है, ठीक है, दैट्स ओके। लेकिन क्लास चलते रहता है सर, नॉर्मली आप फॉलो करेंगे तो आपको मिल जाएगा। ठीक है भाई। सर जब रोटेशन नहीं है तब ये फॉलो करना, बट अगर translation is not allowed then, translation is not allowed then फिर चीजें फिर बदल जाएँगी, ठीक है ना। Translation is not allowed then, है ना, सिर्फ रोटेशन अलाउड है, सिर्फ रोटेशन अलाउड है और ट्रांसलेशन अलाउड नहीं है। एक डायरेक्शन का ट्रांसलेशन ही रिस्ट्रिक्ट हर बार हो रहा है, हर बार रिस्ट्रिक्ट हो रहा है, है ना, तब मुझे डिफरेंट तरीके से बात करनी चाहिए उस समय, ठीक है। लेकिन अगर मैं बात करूँ कि वो एक लिंक है जिसमें, अ, ऐसा है कि भाई, अ, उसमें रोटेशन अलाउड है, ट्रांसलेशन अलाउड नहीं है, और एक ही डायरेक्शन में ट्रांसलेशन अलाउड नहीं है, तो फिर से आपका मैक्सिमम पॉसिबल मोशन कितना हो जाएगा, टू। मैक्सिमम पॉसिबल मोशन कितना हो जाएगा, टू उस समय भी। सो फिर से फॉर्मूला जो डेड्यूस होगा वो यही होने वाला। क्लियर है? ठीक, ठीक है भाई। फ्रिक्शन वाले प्रॉब्लम की तरह है, हाँ ये फ्रिक्शन वाला, ये वेज, वेज का ही प्रॉब्लम है, ठीक है। अब देखो मैं ये कह रहा था, मैं ये कह रहा था डियर कि यहाँ पे ये कुर्ज़बैक इक्वेशन ही है जब रोटेशन अलाउड नहीं है, और ये आंसर सही दे रहा है अभी तक, लेकिन इसमें भी लिमिटेशन है। देखिए, देखिए यहाँ पे ये वाला क्वेश्चन है, ये वाले क्वेश्चन में मैं ये इधर फोकस कीजिए। अब भाई ये क्वेश्चन बदल दिया, ये हायर पेयर हो गया, ये हायर पेयर हो गया, यहाँ पे ये हायर पेयर हो गया, मतलब नंबर ऑफ लिंक कितना हो गया, थ्री है, ठीक है। Number of lower pair one two, ये टू हो जाएगा, और number of higher pair equal to one. लेकिन हायर पेयर का तो आपके फॉर्मूले में जगह ही नहीं था, because higher pair is having two degree of freedom, इसलिए तो हायर पेयर वहाँ पे जीरो हो जा रहा था, ठीक। अब देखो अगर इस फॉर्मूले में पुट करोगे, इस फॉर्मूले में पुट करोगे तो एफ इक्वल टू कितना आ जाएगा, that is your two into L minus one, that is your two minus J, J equal to again टू है। सो ये हो गया आपका डिग्री ऑफ फ्रीडम टू आ रहा है। लेकिन ऐसा है क्या इसमें डिग्री ऑफ फ्रीडम टू आएगा क्या? नहीं, जैसे ही इसको पुश करोगे ये आपका ऐसा भी रहेगा तब भी ये ऊपर जाने वाला है। क्लियर है? So degree of freedom will be here also one, but this is limitation. अब कोई, कोई थोड़ी देर बाद ना कोई स्टूडेंट ना ये वाला फॉर्मूला फॉलो कर देगा, ये वाला फॉर्मूला फॉलो कर देगा, ये वाला फॉर्मूला फॉलो कर देगा और इसमें बोलेगा कि sir three, uh, three L minus one मतलब three into three minus one कर दिया मैं और माइनस टू जे कर दिया, माइनस मतलब टू इंटू टू हो गया एंड माइनस वन कर दिया, तो ये आ गया आपका थ्री टू जा सिक्स और ये फोर और ये आपका डिग्री ऑफ फ्रीडम वन आ गया। सर ये फॉर्मूला आप सही दे दे रहा, सर ये फॉर्मूला सही दे दे रहा। अरे नहीं देगा ना, ये फॉर्मूला अगर सही दे रहा है तो ये इस पर्टिकुलर केस के लिए दे रहा है, लेकिन ये फॉर्मूला क्या इस केस के लिए बना था क्या? नहीं। क्यों? क्योंकि इसमें रोटेशन अलाउड नहीं है। सो ये फॉर्मूला आप अप्लाई नहीं कर सकते। आप अप्लाई कर सकते हैं तो यही फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन इस फॉर्मूले से आपका डिग्री ऑफ फ्रीडम टू आ रहा है, मतलब अगेन लिमिटेशन। If, if, हाँ डियर, है ना, बहुत अच्छी चीज हम लोग करने वाले हैं, ठीक है। अ, लिखिए, लिखिए लिमिटेशन लिखिए अगेन, अगेन कि भाई अगर आपका, अ, टू डी में दो ही, अ, रोटेशन, अ, दो ही मोशन अलाउड है, दो ही मोशन अलाउड है और उस समय अगर हायर पेयर आता है, then again Kurzbach equation can not give correct answer. लिखिए, लिखिए सर, यदि ये दोनों ब्लॉक के एज को कर्विलिनियर कर दूं तो क्या होगा आंसर? दोनों ब्लॉक के एज को, मतलब कौन से एज को कह रहे हो अनिकेत? ये वाला, ये वाला कह रहे हो क्या? ये वाला, ये वाला, ये वाला, दोनों ब्लॉक के एज को तो ये मैंने कर्विलिनियर कर दिया है ना, इसको नीचे वाले को और इधर को कह रहे हो क्या? तब चीजें और बदल जाएँगे, ठीक है ना। तब डिग्री ऑफ फ्रीडम उस समय वन जरूरी नहीं है, उस समय फिर स्लीपिंग वगैरह ये सारी चीजें केसेस आएँगे, ठीक। यहाँ पे भी अभी भी, अभी भी मैं यही कंसिडर कर रहा हूं कि यहाँ पे स्लीपिंग नहीं होगा। स्लीपिंग नहीं होगा मतलब ये आपका जैसे ही स्लीपिंग होगा इस तरीके से होगा कि जैसे ही इसको आगे बढ़ाऊँगा तो ये ऊपर जाने वाला है, इस तरीके से मैं मान रहा हूं, ठीक है ना। ऐसा नहीं है कि यहीं पे ये रुकने वाला है और ऑब्वियस नहीं होगा, वो, वो दिख रहा है, ठीक है। लिखिए लिमिटेशन लिखिए। हाँ अनिकेत ये कह रहे हो क्या, ये वाला, ये वाला पॉइंट ऑफ कांटेक्ट की ये वाला पॉइंट ऑफ कांटेक्ट यहाँ पे कह रहे हो, इस तरीके से कह रहे हो क्या कि सर इसको रेड में हल्का सा बना रहा हूं, इस तरीके से कुछ बना देता हूं, इस तरीके से कह रहे हो क्या रेड वाला, तो यस सर रेड ऐसा लिख दो, Point of contact of two block ये बना दिया ना, उसी क्वेश्चन के बारे में तो बात कर रहा हूँ अनिकेत, उसी क्वेश्चन के बारे में बात कर रहा हूँ कि पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट अगर दोनों ब्लॉक का है ना, अच्छा पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट दोनों ब्लॉक का नहीं, आप ये वाला कह रहे हैं कि यहाँ पे सर ऐसा कर देंगे और यहाँ पे सर इसको भी ऐसा कर देंगे, तब क्या चीजें बदलाव आएँगी, तब तो बहुत ज्यादा बदलाव आ जाएगा, तब तो बहुत ज्यादा बदलाव आ जाएगा। ठीक, वी कैन नॉट डिसाइड है ना यहाँ पे, और, अ, अ, मतलब फॉर्मूले से, फॉर्मूले से आंसर नहीं आएगा। We can decide by the observation only, we can decide by the observation only. ठीक, लिखिए, लिखिए भाई, Kurzbach equation does not give correct answer. Kurzbach equation does not give correct answer. Hmm. Kurzbach equation does not give correct answer in a planar mechanism, in a planar mechanism where, in a planar mechanism where rotation, where rotation is not allowed, where rotation is not allowed, if rotation is not allowed, comma, if mechanism is having higher pair, if mechanism is having higher pair. ठीक, सो भाई अपने को पता चला कि कुर्ज़बैक इक्वेशन ऐसा है कि बहुत सारी चीजों के बारे में भी बात नहीं करता, और वो क्या-क्या बात नहीं करता उसके बारे में मैंने आपको बताया। आप इन चीजों को फॉलो करते हुए चलिए, ऑलमोस्ट मुझे नहीं लगता कि आप कहीं फंसने वाले हो। अ, ग्रेजुएशन लेवल पे कहीं पे भी नहीं फंसोगे। ग्रेजुएशन लेवल और जितने भी आप एग्जाम फाइट करने वाले हो, ऑल एग्जाम्स जितने भी हैं वो सब ग्रेजुएशन लेवल के ही है, ठीक है ना। चलिए अब बढ़ेंगे। अच्छा, इक्विवेलेंट मैकेनिज्म के बारे में मैं बात करता हूं, तो इक्विवेलेंट मैकेनिज्म के बारे में बात करूँगा, फिर ग्रबलर क्राइटेरिया में आज जाऊँगा भाई, पक्का जाऊँगा आज ग्रबलर क्राइटेरिया में। मैंने आपको एक, एक तरीके से ये देखिए यहाँ पे स्प्रिंग लगा दिया, यहाँ पे स्प्रिंग लगा दिया, है ना, स्प्रिंग लगा दिया। अब ये स्प्रिंग को किस तरीके से अपन बात करेंगे ना, ग्रबलर नहीं नरेंद्र, मैं पढ़ा रहा हूं, इतनी जल्दी थोड़ी पहुंच जाएंगे, है ना। ये इक्विवेलेंट, अ, इक्विवेलेंट लिंक के बारे में मैं बात करने वाला हूं कि स्प्रिंग रहेगा तो क्या होगा, ठीक है। ये किसी को आइडिया है तो आप बनाने की कोशिश कीजिए, मैं इरेज कर रहा हूं, उसी पे आ रहा हूं। फिर इक्विवेलेंट लिंक के बारे में बात करेंगे। मैं कल आपको एक नोट लिखवाया था डियर, है ना, at the end of class, कि अगर किसी मैकेनिज्म में नंबर ऑफ लिंक इवन होंगे तो डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या होंगे, ऑड होंगे। और किसी मैकेनिज्म में डिग्री ऑफ फ्रीडम, अ, अगर इवन है तो number of link should be odd, है ना, वाइस वर्सा होता है। ठीक, थर्ड लिमिटेशन, ये थर्ड लिमिटेशन है, यस बिल्कुल सही सर। इन्वर्जन क्या होता है, इन्वर्जन में पहुंचेंगे डियर, है ना, पहुंचेंगे, मैं जरूर पढ़ाऊंगा। इतनी चीजें तो जितना आप बोल रहे हो ना, अभी क्लासेस चलते रहेंगी, है ना, कल भी क्लास लूंगा, अभी कंटिन्यू, अ, ये चौथी क्लास है, ग्यारह बजे से क्लास हो रही है, कल भी ग्यारह बजे आपकी क्लास रहेगी। अगर कोई चेंज होता है, ठीक है ना, there is uncertainty, कुछ हो, चीजें होती है, चेंज अगर होता है तो आपको कम्युनिटी पोस्ट में मैं बता दूंगा कि होगा नहीं होगा, जो भी है, ठीक है। लेकिन ग्यारह बजे मोस्ट प्रॉब्लली होने वाला है। Now idea देखिए, spring is equivalent to two binary, ठीक है। चलिए चलिए देखते हैं। अब देखो मैं यहां पे इसको, इसको तो काउंट करके बताऊंगा, इसका डिग्री ऑफ फ्रीडम भी बताऊंगा, लेकिन उससे पहले आपको यहां पे हेडिंग डाल के बता रहा हूं। यहां पे हेडिंग डाल लीजिए आपके कॉपी में, फिर उस क्वेश्चन में जाएंगे वापस। क्यों? क्योंकि अपने को जानना है कि स्प्रिंग आता है तब किस तरीके से बात करना चाहिए। Equivalent links, equivalent links. Now my dear number one, अगर मैंने स्प्रिंग बोला, अगर मैंने स्प्रिंग बोला, ये हो गया ए पॉइंट, ये हो गया बी पॉइंट, ये स्प्रिंग का ए पॉइंट हो गया, ये स्प्रिंग का बी पॉइंट हो गया। क्लियर है? ठीक। अब देखिए, अगर स्प्रिंग को आप स्ट्रेच करते हैं, स्प्रिंग को अगर आप स्ट्रेच करते हैं तो ए पॉइंट क्या होगा, ऊपर कहीं जाएगा, बी पॉइंट भी कहीं नीचे आएगा, मतलब एक दूसरे से दूर जाएंगे। क्लियर है? अगर कंप्रेस करते हैं तो, अ, बी कहीं इधर आ जाएगा, ए कहीं इधर आ जाएगा, मतलब क्या हो गया कि एक दूसरे के पास आएंगे या एक दूसरे के दूर जाएंगे। क्लियर है? अब देखिए, अगर मैं इसको, इसको इस तरीके से कन्वर्ट किया, ये हो गया ए, ये हो गया बी, क्लियर है। अब देखिए, और इसको मैंने मान लिया सी। अब देखिए सी पॉइंट को, सी पॉइंट को अगर मैं इधर मूव किया, सी पॉइंट को इधर मूव किया, तो ए पॉइंट क्या होगा, दूर जाएगा, बी पॉइंट भी दूर जाएगा, मतलब ए बी एक दूसरे के से, एक दूसरे से दूर जाएँगे। That is nothing but equivalent to stretching of spring, that is nothing but equivalent to stretching of spring. Similarly, similarly अगर मैंने इसको सी को इधर खींचा, इधर खींचा, देन ए और बी एक दूसरे के पास आएँगे, that is nothing but compression of spring. It means that I can say spring can be converted into what? Two links which is having turning pair, which is having turning pair. Clear है? ठीक। सिमिलरली आगे बढ़ता हूं, second one, one higher pair can be replaced by, can be replaced by two lower pair. एक हायर पेयर को दो लोअर पेयर से रिप्लेस कर सकता हूं, ठीक, हम्म, ठीक है। देखिए एक हायर पेयर को मैं इस तरीके से बना दिया यहाँ पे, ये तो कल भी बनाया था, आज कुछ अलग बना दे क्या, ठीक है, इसके बाद अलग कोई एग्जांपल लूँगा मैं इस तरीके से। Now my dear, this is the lower pair, this is the lower pair, this is the higher pair. Now I am going to replace this higher pair, और ये जो, uh, इक्विवेलेंट आप लिंक पढ़ रहे हो, है ना, वो ऐसा होगा कि अगर आप रिप्लेस करोगे तो वो पर्टिकुलर उसी इंस्टेंट के लिए होने वाला है। क्लियर है? ठीक है। So this higher pair, this higher pair can be replaced by the two lower pair. How? कैसे रिप्लेस करेंगे? देखिए ये जो पॉइंट कांटेक्ट है वो क्या हुआ होगा, ये वाला पॉइंट कांटेक्ट बोलो या अगर ये मैंने बोला इसका विड्थ है तो लाइन कांटेक्ट भी आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है ना। अभी पॉइंट कांटेक्ट मैं कंसीडर कर रहा हूं। तो मैं बोला कि ये जो कर्व जिस पर ये कांटेक्ट होगा, ये कर्व, ये कर्व का इंस्टेंटेनियस सेंटर होगा। लेट अस अज्यूम वो सेंटर यहां कहीं है, and this is nothing but instantaneous radius of rotation. Clear है? ठीक है। यहां से लेके, मतलब मैं ये कह रहा हूं कि कोई भी कर्व, जैसे कि आपका सर्कल रहता है, सर्कल रहता है तो उसका सेंटर ये हो गया, तो हर एक इंस्टेंट पे उसका रेडियस क्या रहने वाला है, कांस्टेंट रहने वाला है। हर एक इंस्टेंट पे उसका रेडियस क्या रहने वाला है, कांस्टेंट रहने वाला है। लेकिन अगर मेरा अनइवन कर्व रहा तो हर एक इंस्टेंट पे जो रेडियस है वो चेंज होने वाला है, हर एक इंस्टेंट पे। सो इस पर्टिकुलर इंस्टेंट पे इस कर्व का रेडियस let us assume ये है और ये सेंटर ये हो गया, ठीक। सिमिलरली सेकेंड वाला, ये वाला जो लिंक है, इसका जो ये हो गया कर्वेचर, इसका, इसका सेंटर, इंस्टेंटेनियस सेंटर बाहर मा-, आ, इसको अंदर मान लेता हूं, मेरी मर्जी ना, मेरी मर्जी मतलब वो उस पर्टिकुलर सिचुएशन में क्या आएगा वो दिखेगा, ठीक है। अभी तो नहीं दिख रहा है तो मैं अंदर आ रहा है, लेट अस एज्यूम यहाँ पे अंदर मान लिया। सो ये क्या हो गया, एक लिंक बन गया, ये एक लिंक बन गया। अब यहां से इसको कनेक्ट कर दो, यहां से इसको कनेक्ट कर दो, तो ये हो गया ओ ए बी सी। तो ये जो हायर पेयर था, ये higher pair now converted into two lower pair. This is new lower pair, lower pair, this is also lower pair. पहले इस मैकेनिज्म में दो लोअर पेयर और एक हायर पेयर था, अभी कितने लोअर पेयर हो गए, टोटल चार। एक हायर पेयर किससे रिप्लेस हो गया, दो लोअर पेयर से। सिमिलरली ठीक है, हायर पेयर को दो बाइनरी ज्वाइंट से चेंज करके आराम से बना सकते हैं। हाँ बिल्कुल सही, वही तो मैं सिखा रहा हूँ। सिमिलरली एक दो एग्जांपल और दे देता हूं इसमें, जैसे कि, अ, एक एग्जांपल मैं इससे पहले करवाया हूं आपको रिडंडेंसी के केस में, उसी को ले लेता हूं। लीजिए, इस तरीके से है कुछ, इस तरीके से है कुछ। नाउ माय डियर, नाउ इसमें और मजा, अ, मजा आने वाला है। ये क्या है, ये तो सर्कल है, ये तो सर्कल है, ठीक, लेकिन सर्कल कैसा है, इसेंट्रिक। मैं इस तरीके से माना इसको, ठीक है, इसका सेंटर, इस सर्कल का सेंटर यहां कहीं है, लेट अस एज्यूम, ठीक है ना, ठीक है, लेकिन ये इस इसेंट्रिसिटी से हिंज्ड है, ये सर्कल जो है, ये जो डिस्क है वो इस इसेंट्रिसिटी से हिंज्ड है। Now my dear, here this is the higher pair, this is the higher pair, this higher pair can be replaced by the lower pair. तो क्या है रूल, क्या है रूल, ये है कि इसका जो कर्वेचर होगा, कर्वेचर होगा उसका उस पर्टिकुलर टाइम पे सेंटर क्या होगा। तो ये तो सर्कल है, तो सर्कल का सेंटर क्या होगा भाई, यही होगा ये, ठीक। तो ये सेंटर हो गया, ये हो गया, इसको यहां से यहां मिला दिया, ये सेंटर हो गया। लेकिन हिंज कहां था, यहां था, हिंज कहां था, यहां था। तो ये सो टोटल यहां पे देखिए, ये आपका ये वाला हायर पेयर, ये वाला पहले आपका क्या था, पहले क्या था, एक लोअर पेयर था, दो लोअर पेयर थे और एक हायर पेयर था। अब इस मैकेनिज्म में इस तरीके से कन्वर्ट हो गया। ये पहले क्या थे, ये लोअर पेयर था और ये बस लोअर पेयर था और यहाँ पे हायर पेयर था, but this higher pair 1 and 2 दो लोअर पेयर में वापस कन्वर्ट हो गए पर्टिकुलर इंस्टेंट के लिए। तो क्या किया, उस कर्व का, उस कर्व का सेंटर प्रोजेक्ट करूँगा, उसके बाद जहाँ से वो फिक्स था वहाँ से लिंक कनेक्ट कर दूँगा, तो ये आपका क्या आ जाएगा, हायर पेयर को आपने लोअर पेयर में रिप्लेस कर दिया। क्लियर है? ठीक, ठीक है, यहाँ तक क्लियर। अब देखिए एक चीज और, एक चीज और, लोअर पेयर को ना, सिंपल टर्निंग पेयर को मैं स्लाइडिंग पेयर में भी कन्वर्ट कर सकता हूँ। सिंपल टर्निंग पेयर को स्लाइडिंग पेयर में कन्वर्ट कर सकता हूँ। ये नोट कर लिए क्या इक्विवेलेंट, ये इतना नोट कीजिए, है ना, यहाँ स्प्रिंग से लेके वहाँ तक, फिर डन लिखिएगा, फिर आगे बढ़ूँगा मैं। पहले नोट कर लीजिए, नोट कर लीजिए। और क्या समझ में आया अभी तक जो मैं बात किया? हम्म, ठीक है, ठीक है, मैं रेस करते चल रहा हूँ भैया, नोट कर लिए हो गए। हाँ ठीक, चलिए चलिए इधर इधर इधर। अच्छा ये नोट, नोट कर लो, एक मतलब 10 से 20 सेकंड और दे देते हैं। सर अगर ऐसे में वेलोसिटी निकालेंगे दोनों सेम वैल्यू ऑफ वेलोसिटी देगा at instant, please only say yes या नो। यस, और मैं कराऊँगा अभी नरेंद्र क्वेश्चन कराऊँगा, जब वेलोसिटी आएगा ना, तो जब वेलोसिटी का कॉन्सेप्ट आएगा, गारंटी दे रहा हूँ मैं वहाँ से क्वेश्चन कराऊँगा। क्लियर है? ऐसे ही इसी का ही क्वेश्चन कराऊँगा, या जिनको आता है वो ये कॉन्सेप्ट को लेके क्वेश्चन आया हुआ है GATE एग्जाम में, वो क्वेश्चन कर लेना। ठीक, हाँ हाँ, वेलोसिटी एनालिसिस कॉन्सेप्ट से सर आज तो मजा ही आ गया। बिल्कुल बिल्कुल डियर, मजा रोज आएगा, है ना। प्रीवियस क्लासेस और देखोगे तो और मजा आएगा, कनेक्ट बहुत अच्छे से कर पाओगे, बहुत अच्छी स-, बहुत अच्छी चीजें हम लोग अभी तक डील कर रहे हैं। अब देखिए अगला थर्ड, थर्ड मैंने बोला turning pair can be replaced by Replace by sliding pair. Turning pair को आप स्लाइडिंग पेयर से रिप्लेस कर सकते हैं। टर्निंग पेयर को स्लाइडिंग पेयर से आप रिप्लेस कर सकते हैं। चलिए देखते हैं, जैसे कि ये एक मैकेनिज्म हो गया डीएम, ये एक मैकेनिज्म हो गया, ये हो गया ओ, ये हो गया ए, ये हो गया बी और ये हो गया सी। ठीक, नाउ मैं क्या चाहता हूं, मैं चाहता हूं इस पर्टिकुलर इंस्टेंट में ना ये बी है, जो बी का टर्निंग पेयर है उसको स्लाइडिंग पेयर, हम्म, मैं कह रहा हूं कि वेलोसिटी कब, टाइम है अभी वेलोसिटी, पहले तो अपन मैकेनिज्म तो पढ़ ले, ठीक है ना, अभी तो बहुत सारी चीजें बच्ची है ना। आपको ऐसा है क्या कि टॉपिक कोई भी रैंडम टॉपिक उठा के मैं चार बातें करके चला जाऊं कि जैसे अभी पढ़ा रहा हूं वैसे पढ़ना है? मुझे लगता है अभी जैसे पढ़ा रहा हूं वैसे में ज्यादा मजा आने वाला है, क्योंकि चीजों को स्टार्टिंग से मैं कनेक्ट करते हुए आया हूं। तो ये कोई भी स्टूडेंट अगर देखेगा, एक जिनको मतलब जीरो मैं मान के चल रहा हूं कि बेसिक नॉलेज भी नहीं है, जस्ट दसवीं ग्यारहवीं तक का नॉलेज है, है ना, तो वहां से वो चीजें कर सकता है। सर इसमें I centre, uh, normal point of contact जहां इंटरसेक्ट करेगा वहां आएगा। हाँ चलो मैं बात करूंगा, बात, बात करूंगा ना, जब आते जाएगा चीजों को मैं बताते जाऊंगा, ठीक है। यहां पे देखो, यहां पे मैं चाहता हूं बी को, B is the what turning pair, इसको स्लाइडिंग पेयर में कन्वर्ट करना चाह रहा हूं। तो अगर मैं इसमें इनपुट दूंगा, इनपुट दूंगा तो ये जो आउटपुट मिलेगा बी, इस तरीके से कुछ घूमने वाला है। बी, बी पॉइंट जो है इस तरीके से कुछ घूमेगा, बी पॉइंट, हाँ कि ना, इस तरीके से कुछ घूमेगा। तो मैंने क्या किया, यहां पे इसको हटा के ना बी को, ये जो बी है टर्निंग पेयर को हटा के क्या लगा दिया, sliding pair with the guide. इसको रिप्लेस कर दूंगा एक स्लाइडिंग पेयर से। ये देखिए, ये ब्लैक वाला मार्कर जो यूज किया हूं, ये, ये हो गया इस तरीके से, ये स्लाइडिंग पेयर में कन्वर्ट कर दिया, ये हो गया। इस पर्टिकुलर इंस्टेंट में, इस पर्टिकुलर इंस्टेंट में क्या हो गया, ये, ये वाला जो टर्निंग पेयर है उसको मैंने स्लाइडिंग पेयर से कन्वर्ट कर दिया। अब देखो ये क्या होगा भाई, इसी कर्वेचर में है, मतलब इसको तो अब हटा दूंगा ना, इसको हटा दिया, ये वाला हटा दिया, ये लिंक हट जाएगा, ठीक। अब ये लिंक हट जाएगा तो जैसे ही इनपुट दूँगा तो ये जो बी है वो इसी कर्वेचर में घूमेगा, इसी टनल में घूमेगा, वैसे ही मोशन देगा जैसे बी है। क्लियर है? मतलब मैं कह सकता हूँ सर आप अपनी पेज पे पढ़ाए, कमेंट पे, हाँ ठीक है, ठीक है, नहीं कमेंट पे इसलिए ध्यान देना पड़ता है डियर कि आपको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, मैं तो पढ़ा के चला जाऊँगा, इंपॉर्टेंट ये है कि आपको नहीं आ रहा है, आ रहा है कि नहीं आ रहा है। और दूसरी चीज, दूसरी चीज आपके कमेंट में अगर कुछ ऐसा चीज मिलता है, इसलिए मैं बोलता हूं कि ज्यादा से ज्यादा लोग कनेक्ट हो, क्योंकि हर व्यक्ति का देखने का नजरिया अलग होता है। आप लोग जिस तरीके से डाउट पूछोगे ना, है ना, तो वहाँ से और चीजें निकल के आती हैं, यही मजा है, ठीक है। चलिए यहाँ पे मैं बोला कि this lower pair, this lower pair is replaced by the what, sorry, turning pair is replaced by the what, sliding pair. दिखा क्या किस तरीके से हुआ स्लाइडिंग पेयर में रिप्लेस। तो ये होते हैं इक्विवेलेंट मैकेनिज्म, ये इक्विवेलेंट मैकेनिज्म होते हैं। उससे पहले दो रेडियस कंसीडर किए थे, दो रेडियस मतलब वही था कॉमन नॉर्मल में दोनों का पर्टिकुलर इंस्टेंटेनियस का कर्वेचर वैसा ही आने वाला है नरिंदर, है ना, वो बेसिक है यार, ठीक है। चलिए बात करते हैं, बात करते हैं इधर ये क्वेश्चन के बारे में अब बात करता हूँ मैं। अच्छा क्वेश्चन से पहले क्या ये समझ में आया, इक्विवेलेंट लिंक समझ में आया, उस पर कमेंट कीजिए, फिर मैं बात करूँगा। You are doing great and sir ऐसे ही पढ़ाई, हाँ वही कह रहा हूँ, ये, ये वाला आपको समझ में आया क्या? नहीं सर मैं उनकी बात कर रहा हूँ जो कहते हैं कि वाला टॉपिक, हाँ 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 ठीक है ठीक है ठीक है, हाँ अच्छा हाँ आप लोग, सभी लोग वही कह रहे हो, सॉरी सॉरी मैं भूल गया था कि कहाँ पे बात हो रही थी, हाँ मैं समझ गया, ये समझ में आ गया, बिल्कुल सही। चलिए चलिए चलिए, अ, मैं अब इरेज कर रहा हूँ, नोट कर लीजिए, है ना, मैं इरेज करने वाला हूँ, ये, ये यहाँ पे फोकस रखिए उस पर, अभी जो बताया हूँ उस पर वो इरेज करके एक क्वेश्चन, फिर चलेंगे ग्रबलर क्राइटेरिया। आज का टॉपिक था ग्रबलर क्राइटेरिया, लेकिन एक चीज अपने को समझ में आया कि उससे पहले भी बहुत सारी चीजों के बारे में बात करना रह गया था। हाँ और नहीं आया sir, please repeat. Jagmohan just repeat कर रहा हूं आपके लिए। ये देखिए, ये एक दो तीन चार, ये टर्निंग पेयर था, इसको मैं रिप्लेस करना चाह रहा हूं। अगर इसको घुमाऊँगा, इसको घुमाऊँगा, ये इनपुट दूँगा तो ये क्या होगा, इस तरीके से कुछ घूमेगा ए पॉइंट। सो ए पॉइंट जब ऐसे घूमेगा तो अगर ये ऐसे घूम रहा है तो मैं एज्यूम कर रहा हूं इस समय, इस समय एज्यूम कर रहा हूं कि बी इस तरीके से कुछ घूम रहा होगा, ये नीचे आया है ना, तो हो सकता है वो इधर वापसी के कंडीशन में होगा, किसी भी कंडीशन में हो, वो क्या करेगा, वो यहाँ से लेके यहाँ तक ये जो लिंक है, ये वाला लिंक, ये तो प्योर रोटेशन में रहेगा ना, या तो इधर आएगा या तो इधर जाएगा। सो मैंने क्या किया कि यहाँ पे एक टनल बना लिया, और ये टनल ऐसा टनल है कि ये वाला जो आया है, ये कर्वेचर, ये जो फॉलो करेगा वो कुछ नहीं, ये वाला रेडियस को। तो अब देखो इस टनल में अगर एक स्लाइडर डालोगे तो बी पॉइंट का जो इससे पहले वेलोसिटी मिल रहा था, जिस तरीके से बी पॉइंट मूव कर रहा था, सेम सेम अभी बी पॉइंट इस टनल में मूव करेगा। सो मैंने रिप्लेस कर दिया, एक टर्निंग पेयर को एक स्लाइडिंग पेयर से रिप्लेस कर दिया। Sir please repeat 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 किया डियर, लिंक बी सी को रिमूव करेंगे आप। हाँ, बी सी को हटा दिया, बी सी को हटाना जरूरी है भाई, तभी तो मतलब है, ठीक है। हाँ, होमवर्क आएगा, होमवर्क, होमवर्क आएगा, होमवर्क आएगा। ये देखिए ये वाला क्वेश्चन अभी तक किसी को नहीं समझ में आया, आप नीचे मैसेज कीजिएगा, ये वाले क्वेश्चन में मैं चल रहा हूं। अब देखिए इस वाले क्वेश्चन में क्या करना है, ये स्प्रिंग लगा है तो स्प्रिंग को क्या कर सकता हूं मैं, रिप्लेस कर सकता हूं किससे, दो लिंक से, with the turning pair. Now this spring is replaced. अब आसान हो गया क्या ये क्वेश्चन? अब आसान हो गया भाई, जैसे पढ़ते थे वैसा ही हो गया। This is your link number one, this is your link number two, this is your link number three, this is your link number four, this is your link number five. Total कितने हो गए? पांच लिंक। टोटल कितने हो गए? पांच लिंक। टोटल पांच link. Number of joint one two three four five. So lower pair is five, number of higher pair is one, H equal to one. So degree of freedom that is what three L minus one, three L minus one, तो थ्री, यहाँ पे रोटेशन हो रहा है भाई, ठीक है ना, कोई अभी थोड़ी देर पहले चल रहा था उसी में मत फंसे रहना, यहाँ पे ये लिंक का रोटेशन हो रहा है ना, ठीक है ना, ये रोटेट होगा ना भाई, ठीक है। सो यहाँ पे डिग्री ऑफ फ्रीडम कितना हो जाएगा, three L minus one, so three L minus one मतलब four, three into four minus two J two into five minus one, so that is your twelve, twelve minus ten minus one, that is your degree of freedom equal to one. Degree of freedom कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा, बिल्कुल सही। आप पहले बताए थे कि एक लिंक के रोटेट होने से दूसरा लिंक ऊपर जाएगा या नीचे आएगा। हाँ, क्या कह रहे हो इसमें, इसमें कह रहे हो एक लिंक के रोटेट होने से, स्प्रिंग में कह रहा है क्या नरेंद्र, क्या क्या कह रहे हो, कनेक्ट नहीं कर पाया मैं, नहीं कनेक्ट कर पाया। ये समझ में आया क्या, ये क्वेश्चन समझ में आया नरेंद्र? आप अपना मैसेज लिखिए क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं, है ना। अब यहां पे एक चीज और, This is your homework, कोई अभी आंसर नहीं करेगा, ठीक। ये होमवर्क रहेगा डियर, कोई आंसर नहीं करेगा अभी। इसमें भी मैं केसेस अभी डिफाइन कर दूँगा कि कौन-कौन से केस में आंसर चाहिए। ये वही क्वेश्चन है जिसको मैं थोड़ा सा मॉडिफाई किया हूं। ये स्प्रिंग हो गया, ये चीजें वही हैं, यहाँ पे ये मॉडिफिकेशन हो गया कि बीच में मैंने एक रोलर लगा दिया। देखिए ध्यान से देखेंगे तो रोलर क्वेश्चन पे है इधर, ठीक है, जो रोलर है, roller is hinged at the centre, roller is hinged at the centre. हाँ, नहीं तो ब्लॉक हो जाएगा, अभी आंसर नहीं करना है, ठीक है, बिल्कुल सही, अभी आंसर नहीं करना। This is your homework dear. आप आज जो पढ़े हो, है ना, उसका अपने को फायदा क्या हुआ, क्या चीजें हैं, वो होमवर्क से ही पता चलेगा, ठीक है। ये होमवर्क है, तो इसमें क्या किया मैं, मैंने एक बीच में रोलर लगा दिया और ये जो रोलर है, है ना, वो सेंटर से हिंज्ड है। सो दो केसेस में इसका डिग्री ऑफ फ्रीडम बताना है, डिग्री ऑफ फ्रीडम आपको बताना है। Case number one, case number one, roller hinged at center, hinged at center, and case number 2, roller hinged eccentrically, roller hinged eccentrically. ठीक, रोलर अगर इसेंट्रिकली हिंज होगा तब डिग्री ऑफ फ्रीडम, और आपका, अ, सेंटर में हिंज है तब डिग्री ऑफ फ्रीडम। जल्दी नोट कीजिए, ये होमवर्क है, अभी आंसर नहीं करना है, हाँ सही में ब्लॉक कर दिया जाएगा डियर, ठीक है। सर जे कैसे काउंट किया? राहुल यादव, प्रीवियस लेक्चर देखना है आपको, इसमें, अ, प्लेलिस्ट भी मिला है, प्रीवियस लेक्चर देखना है। अ, क्या कह रहे हैं अ, सर, स्लाइडिंग पेयर से रिप्लेस किया तो फ्रिक्शन होगा तो वर्क ज्यादा करना पड़ेगा फिर क्यों? अरे नहीं, ऐसा नहीं है। देखिए मैं ये कह रहा हूं कि जो स्लाइडिंग पेयर, वाइस वर्सा भी तो था ना, जो स्लाइडिंग पेयर था उसको मैं क्या कर दिया, टर्निंग पेयर से रिप्लेस कर दिया, वाइस वर्सा भी तो हो रहा था ना भाई, ठीक है राहुल। इन फोर टर्निंग पेयर में आप बताए हैं ना लास्ट ईयर इंस्टेंटेनियस कॉन्सेप्ट से, हाँ चार टर्निंग पेयर में आप बताएं, हाँ मैं लास्ट ईयर कुछ तो बताया हूं। सर लास्ट क्वेश्चन बता दीजिए फिर से, ये वाला क्वेश्चन तो आसान है दिया, होमवर्क दिया हूं है ना, ये वाला क्वेश्चन आसान है। इसमें क्या किया था, ये स्प्रिंग था, स्प्रिंग को अपन क्या कर सकते हैं, दो link, uh, with the turning pair से रिप्लेस कर सकते हैं, कर दिया। अब काउंट किया, लिंक नंबर वन ये फिक्स लिंक है, ये पूरा फिक्स लिंक है, लिंक नंबर वन हो गया, ये लिंक नंबर टू हो गया, ये लिंक नंबर थ्री हो गया, ये पूरा आपका लिंक नंबर फोर हो गया, और ये एक लिंक नंबर फाइव। टोटल कितने लिंक हो गए, पांच। नंबर ऑफ ज्वाइंट, एक ज्वाइंट क्योंकि लिंक वन और टू यहां पे कनेक्टेड है, लिंक नंबर टू एंड थ्री यहां पे कनेक्टेड है, दो ज्वाइंट, थ्री एंड फाइव यहां पे कनेक्टेड है, तीन ज्वाइंट, फाइव एंड फोर यहां पे कनेक्टेड है, चार, और ये हो गया पांच, तो टोटल पांच ज्वाइंट। हायर पेयर, ये हायर पेयर मिला, हायर पेयर, बाकी फॉर्मूला मैं पुट किया, आंसर मिल गया, ठीक। सर टर्निंग को स्लाइडिंग में क्यों किया, दोनों तो लोअर पेयर ही हैं। उसका आंसर इससे पहले किसी ने बोला था वही है, है ना, वो, वो ऐसा कुछ है नहीं। अपन इसलिए मतलब अपन उन चीजों को पढ़ रहे हैं या उन चीजों को देखते हैं, है ना। सबसे पहली बात तो इक्विवेलेंट चीजें देखते हैं, इक्विवेलेंट चीजें मतलब सेम चीज मैं अचीव कर सकता हूं, ठीक। अब किसी ने बोला कि सर अगर स्लाइडर होगा तो ज्यादा फ्रिक्शन होगा, बट ऑब्वियस है ज्यादा फ्रिक्शन होगा, ज्यादा फ्रिक्शन मतलब ज्यादा लॉसेस, मतलब ज्यादा वियर टियर, नुकसान ज्यादा, तो उसको टर्निंग पेयर में रिप्लेस किया वापस। समझ में आ रहा है? मतलब आप टर्निंग पेयर को स्लाइडिंग पेयर में रिप्लेस कर सकता हूं बोला मैं, या तो मैं कह सकता हूं स्लाइडिंग पेयर जो होने वाला है वो आपका, अ, अ, इसमें टर्निंग पेयर में रिप्लेस होगा, ठीक है, ठीक है, ठीक है भाई, ये होमवर्क नोट कर लिए, होमवर्क में फोकस कीजिए। मैं अब शुरू करूंगा Grubler क्राइटेरिया, है ना, आज Grubler क्राइटेरिया ही बताऊंगा, फोर बार मैकेनिज्म वगैरह कल पढ़ेंगे भाई, ठीक है ना। आज Grubler क्राइटेरिया के बारे में बात करूंगा मैं। चलिए।
शुरू करते हैं अभी। आपके पास कुर्ट्ज़बैक इक्वेशन क्या होता है? F equal to three L minus one minus two J minus H, ये होता है, ठीक। This formula, this Kurzbach equation is for the, for a planar mechanism. This is, this is valid for, this is valid for a planar mechanism, ठीक। ये प्लेनर मैकेनिज्म के लिए वैलिड है, बिल्कुल सही, ठीक। अब देखो ये जो प्लेनर मैकेनिज्म है, ऐसा प्लेनर मैकेनिज्म मैं कंस्ट्रेंट प्लेनर मैकेनिज्म चाह रहा हूं, कंस्ट्रेंट प्लेनर मैकेनिज्म, ठीक। सिर्फ कंस्ट्रेंट वर्ड यूज किया हूं, है ना। ये कंस्ट्रेंट वर्ड का मल्टीपल जगह मल्टीपल मीनिंग देखने को मिलता है, ठीक है। कंस्ट्रेंट बोल रहा हूं अभी, कंस्ट्रेंट, ठीक, कंस्ट्रेंट जिसमें degree of freedom equal to one है। एक ऐसा मैकेनिज्म जिसमें डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या है, वन है, ठीक है। नरेंद्र नाउ ग्रबलर कह रहा है, फिर से अभी ग्रबलर ही आऊंगा, आऊंगा, आ रहा हूं, ठीक है। कंस्ट्रेंट डिग्री ऑफ फ्रीडम वन है, ठीक है। ऐसा मैकेनिज्म के बारे में मैं बात करने जा रहा हूं, ऐसा प्लेनर मैकेनिज्म के बारे में बात करने जा रहा हूं जिसमें डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या है, वन है। डिग्री ऑफ फ्रीडम वन हुआ मतलब एफ इक्वल टू यहां पे वन पुट कर दिया and three L minus three, three को अंदर मल्टीप्लाई कर दिया, three L minus three minus two J minus H. मतलब मैं एक ऐसे प्लेनर मैकेनिज्म के बारे में बात कर रहा हूं जो कि कंस्ट्रेंट है, मतलब जिसका डिग्री ऑफ फ्रीडम वन है और उस मैकेनिज्म में लोअर पेयर और हायर पेयर दोनों है, लोअर पेयर और हायर पेयर दोनों है, उस मैकेनिज्म के बारे में मैं बात कर रहा हूं। तो यहां पे देखिए ये हो जाएगा आपका दैट इज योर, ये हो गया फोर, ये थ्री एल उधर ही रहने दीजिए, ये हो जाएगा टू जे, थ्री एल को इधर रखा मैं, ये हो जाएगा आपका फोर, ठीक है ना, इधर आके सब हो जाएगा two J plus H plus four, यही होने वाला है, यही इक्वेशन बना, two J, uh, three plus one four plus H, ठीक। और यहां से अगर मैं बोला L equal to two J plus H plus four divided by थ्री, ये होगा। अब देखिए ये एक आपको नंबर ऑफ लिंक का इक्वेशन मिला। नंबर ऑफ लिंक कभी आपका फ्रैक्शन में नहीं हो सकता, that should be always whole number. So अगर मैं यहाँ से इस तरीके से देखूँ कि लिंक हो गया, ज्वाइंट हो गया, हायर पेयर हो गया, अगर मैं एक, एक ज्वाइंट रखा, सिर्फ एक लोअर पेयर रखा, मतलब j इक्वल टू वन और हायर पेयर इक्वल टू अगर जीरो रखूँगा, सो j इक्वल टू वन रखा और higher pair equal to zero, so कितना हो जाएगा two plus four equal to six, six divided by three that is equal to two. मतलब नंबर ऑफ लिंक उस समय कितना आ रहा है, टू आ रहा है। नंबर ऑफ लिंक कितना आ रहा है, टू। लेकिन टू लिंक में क्या आप क्लोज काइनेमेटिक चेन बना सकते हैं? पॉसिबल ही नहीं है। और हम लोग क्लोज काइनेमेटिक चेन पढ़ रहे हैं, सो क्लोज काइनेमेटिक चेन नहीं बन सकता, क्लोज काइनेमेटिक चेन नहीं बन सकता, ठीक। सो ये पॉसिबल नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ता हूं, मैंने बोला कि इसको वन रखा, जे को वन रखा, इसको भी वन रख दिया, मतलब lower pair is also one, higher pair is also one. So two into one that is your two plus one that is your three, three plus four seven, seven divided by three, number नहीं हो सकता, होल नंबर नहीं हो सकता, सो लिंक नहीं हो सकता वहाँ पे। आगे बढ़ता हूँ, अगर मैंने बोला इसको टू किया और इसको जीरो किया, इसको टू किया, इसको जीरो किया, मतलब जे को यहाँ पे टू किया, सो टू टू जा four, four plus four that is your eight, H equal to zero, तो eight divided by three, again three से डिवाइड नहीं होगा, मतलब अगेन इसमें लिंक नहीं हो सकता। अगर मैंने जे को टू किया और इसको वन किया, जे को टू किया, इसको वन किया, अब जे को टू रख रहा हूँ, सो टू टू जा फोर प्लस वन, मतलब कितना हो जाएगा four plus one that is your five, five plus four nine, nine divided by three, nine divided by three, so number of links is three. क्या तीन लिंक में एक क्लोज काइनेमेटिक चेन हो सकता है क्या? यस, एक क्लोज काइनेमेटिक चेन हो सकता है। मतलब यहाँ से मुझे पता चल रहा है कि minimum number of link in a constraint planar mechanism which is having lower pair as well as higher pair, lower pair as well as higher pair, minimum number of link should be three, minimum number of link should be three. यहाँ तक नोट करो। सर आपने वन की जगह थ्री क्यों लिखा? अच्छा यहाँ पे ये अंदर मल्टीप्लाई किया ना, कौन पूछा? ए शिवम इधर देख, अरे थ्री एल माइनस थ्री अंदर मल्टीप्लाई किया, इंजीनियर हो मैथ्स लेके पढ़े हो, ठीक है ना, थ्री एल माइनस थ्री, ऐसा ऐसा नहीं होना भाई, ठीक है। सो ये हो गया one, degree of freedom F equal to one, क्योंकि कंस्ट्रेंट मैं मान रहा हूँ, ठीक, उस मैकेनिज्म के बारे में बात करना चाह रहा हूँ, तो एफ इक्वल टू वन पुट किया, अंदर three L minus three minus two J minus H, clear है, ठीक। सो यहाँ पे मुझे समझ में आ रहा है, ये इतना लिखने के बाद एक नोट लिखेंगे भाई, एक नोट लिखेंगे, लिखिए नोट।
लिखिए नोट। मेरे साथ चलते रहिए, आपको बहुत मजा आने वाला है, बहुत अच्छी चीजें पढ़ेंगे, है ना। अपन कोशिश करेंगे कि धीरे धीरे सारी चीजें सीख जाए, ठीक है। ये इधर फोकस करिए, करो धीरे से। नोट कर लिए क्या सभी? डन लिखे। अगर नोट कर लिए तो सभी डन लिखे। और आज एक होमवर्क भी मिल गया भाई आप लोगों को। अगर नोट कर लिए तो डन लिखिए। हम्म, ठीक है, ठीक है भाई। तो सर मिनिमम किसी ने कहा फोर लिंक होना चाहिए, किसी ने नहीं, मैं ही कहूँगा, रुको अभी। सर स्क्रीन साफ नहीं दिख रहा है, थोड़ा रिजोल्यूशन बढ़ा लो बेटा, है ना। अभी अभी चिंता मत करो विनय, आपकी बात क्लियर हो जाएगी। ये लिख लिए, ये लिख लिए, नीचे लिखो नोट, नीचे लिखो note, note. In, in a constraint planar mechanism, in a constraint planar mechanism, in a constraint planar mechanism, which is having, which is having lower pair as well as higher pair, which is having lower pair as well as higher pair, comma, minimum number of link would be 3. Minimum number of link would be 3. ये क्वेश्चन आया हुआ है GATE एग्जाम में, एक बार पूछ भी दिया गया था कि एक ऐसा प्लेनर मैकेनिज्म है, एक कंस्ट्रेंट ऐसा प्लेनर मैकेनिज्म है जिसका डिग्री ऑफ फ्रीडम 1 है और वो हायर पेयर और लोअर पेयर दोनों रख सकता है, तो मिनिमम नंबर ऑफ लिंक कितने होने चाहिए? मिनिमम नंबर ऑफ लिंक कितने होने चाहिए? 3 होने चाहिए। आपको प्रैक्टिकली दिखाऊं, आपको प्रैक्टिकली दिखाऊं जिसमें लोअर पेयर और हायर पेयर रहेगा और डिग्री ऑफ फ्रीडम उसका 1 रहेगा। ये देखो विनय, प्रैक्टिकली दिखा दिया भाई।
ये देखो कितने लिंक, 1 2 3, ये वापस 1। क्या इसमें हायर पेयर है? यस, 1 हायर पेयर। कितने लोअर पेयर है? 1, और ये स्लाइडिंग पेयर 2। सो दो यहाँ पे एक लोअर पेयर हो गया स्लाइडिंग पेयर, यहाँ पे एक लोअर पेयर हो गया, ठीक। सो टोटल कितने लोअर पेयर और कितने हायर पेयर हो गए आपके? दो लोअर पेयर, एक हायर पेयर और total number of link 3, that is your valid, valid हो गया, क्लियर है। सो, मैं बोला कि जिसमें हायर पेयर अलाउड था। नाउ बात करेंगे अब ग्रबलर क्राइटेरिया। अब बात कर रहा हूं मैं Grubler's क्राइटेरिया। ग्रबलर क्राइटेरिया क्या होता है? ग्रबलर क्राइटेरिया क्या होता है? ऐसा मैकेनिज्म, ऐसा प्लेनर मैकेनिज्म, ऐसा कंस्ट्रेंट प्लेनर मैकेनिज्म जिसका डिग्री ऑफ फ्रीडम 1 हो और हायर पेयर 0 हो। ऐसा प्लेनर मैकेनिज्म जिसका डिग्री ऑफ फ्रीडम 1 हो और हायर पेयर 0 हो। इससे पहले मैं जो बात कर रहा था वो सिर्फ प्लेनर मैकेनिज्म था, कंस्ट्रेंट प्लेनर मैकेनिज्म था, उसमें हायर पेयर अलाउड थे। हायर पेयर अलाउड होगा तो minimum number of link should be 3, और अगर हायर पेयर अलाउड नहीं है, मतलब हायर पेयर अलाउड नहीं होगा तो यही इक्वेशन आपका हायर पेयर यहाँ पे 0 हो जाएगा। बाकी चीजें तो सेम है ना भाई, degree of freedom equal to 1, मतलब मैं यहाँ पे F equal to three L minus three minus two J H equal to zero हो गया। अब यहां से ये degree of freedom equal to 1 put कर देता हूं, ये हो गया three L minus three minus two J. इस तरीके से अगर मैं निकालना चाहूं तो एल इक्वल टू कितना आ जाएगा, L equal to that is your two J, two J plus four divided by three, two J plus four divided by three, ठीक, ठीक है, हाँ ठीक है। फाइनली ग्रबलर क्राइटेरिया में आ गया अपन, ठीक है। So L equal to two J plus four divided by three, ये मिला। अब देखिए अगेन सेम कॉन्सेप्ट लगाऊंगा, इससे पहले जो मैं बात किया था, मैंने क्या किया यहाँ पे ये लिख दिया एल, ये लिख दिया जे और एच की जरूरत नहीं है। अगर मैं बोला जे इक्वल टू 1 रखा, जे इक्वल टू 1 रखा तो कितना हो जाएगा 4 प्लस 2 that is your 6, 6 divided by 3 that is your 2। So 2 में क्या आपका चैन बन सकता है? क्या नहीं बन सकता, चैन नहीं बनेगा, क्लोज काइनेमेटिक चैन नहीं होगा, ठीक। अगर j इक्वल टू 2 रखा so that is your 4, 4 plus, uh, 4 8, 8 divided by 3 हो ही नहीं सकता, ठीक, नंबर ऑफ लिंक पॉसिबल नहीं है। अगर मैंने j इक्वल टू थ्री रखा, j इक्वल टू अगर मैंने थ्री रखा तो कितना हो जाएगा, थ्री टू जा six, six plus four ten, again link possible नहीं है। अगर j इक्वल टू फोर रखा तो ये हो जाएगा फोर टू जा एट प्लस, uh, आपका four, that is your twelve divided by three, मतलब आपका twelve divided by three number of link कितने आ गए, फोर। मुझे अब समझ में आया कि minimum number of link, minimum number of link which is having degree of freedom is one and no higher pair is allowed. So वहां पे मिनिमम नंबर ऑफ लिंक कितने होंगे, चार। L minimum will be four, L minimum will be four for the Grubler criteria. All pairs are lower pairs, no higher pair is allowed, no higher pair is allowed and the mechanism is having degree of freedom equal to one. So minimum number of link according to Grubler criteria should be four. लेकिन इससे पहले मैं ल-, निकाला था number of link, minimum number of link here, यहां पे लिख लीजिए एल मिनिमम कितना था, थ्री, इसको नोट भी लिखवाया हूं मैं, नोट भी करवाया हूं। इसमें हायर पेयर अलाउड था तो ये ग्रबलर क्राइटेरिया नहीं था। ग्रबलर क्राइटेरिया ये है जिसमें मिनिमम नंबर ऑफ लिंक कितने आ गए, चार। नोट कीजिए, कोई डाउट है तो मुझे बताइए। ठीक, हाँ वेरी गुड, कोई डाउट है तो मुझे बताइए। और ज्यादा से ज्यादा लेक्चर शेयर करो यार। देखो मुझे आप लोगों का सपोर्ट चाहिए, मैं जितना ज्यादा आप लोग मुझे सपोर्ट करोगे उतनी ज्यादा चीजें मैं आप लोगों के पास लेके आ सकता हूं। मैं बार-बार कह रहा हूं, जितने ज्यादा लोग रहते हैं ना, सोचने का तरीका म-, उनका अलग रहेगा। हर व्यक्ति हर चीज को अलग नजरिए से दिखता है। हम्म, विनय समझ में आया क्या बोल रहा था? यस, ठीक है, ठीक है। सो ग्रबलर क्राइटेरिया में मिनिमम नंबर ऑफ लिंक कितने मिले, चार। मिनिमम नंबर ऑफ लिंक मिले चार। So on this basis minimum number of link Grubler criteria के बेसिस पे हम लोग तीन तरीके के मैकेनिज्म पढ़ने वाले हैं, तीन तरीके के मैकेनिज्म पढ़ने वाले हैं। नो डाउट सब मजा आ गया सर आज तो, कोई डाउट नहीं है अब आगे। Thank you, thank you dear, मजा आना चाहिए है ना, बहुत अच्छी चीजें होनी चाहिए तभी है, लेकिन आप लोग सपोर्ट करिए, ठीक है। आप एक चीज लिख लीजिए, अभी तक अगर नोट कर लिए, नोट कर लिए तो एक चीज लिख लीजिए, फिर क्लास में आज का यहीं पर ब्रेक करूंगा, ठीक है। एक चीज लिख लीजिए ताकि कल वहीं से मैं बात करूं।
According to Grubler criteria, हाँ टेलीग्राम है ना भाई, टेलीग्राम दीपराज चंद्राकर आईआईटी बॉम्बे सर्च मारो मिल जाएगा। किसी के पास है लिंक शेयर कर दो यार, बहुत आराम से मुझे आप कनेक्ट कर पाओगे। मोबिलिटी लिंकेज मतलब क्या होता है? Degree of freedom is known as mobility of linkage. Actually linkage word, particular linkage word is used for the lower pair mechanism. ठीक है, इतना डेप्थ में नहीं जाना आपको, आपको सिंपली समझना है। Mobility of linkage, mobility of linkage is nothing but degree of freedom of mechanism. ठीक, व्हाट इज मोबिलिटी? अरे मोबिलिटी डिग्री ऑफ फ्रीडम पढ़ाया तभी बता दिया था मैं, मोबिलिटी ऑफ लिंकेज। ठीक है, लिखिए लिखिए। According to Grubler criteria, minimum number of links are 4. Minimum number of links are 4. Minimum number of links are 4, and it gives, and it gives, and it gives three mechanism, and it gives three mechanism. Number one, number one, number one, four bar mechanism. Number one, four bar mechanism. Number two, single slider crank mechanism, single slider crank mechanism. Number three, double slider crank mechanism, double slider crank mechanism. ठीक, Deepraj D double E P R A J C H A N D R A K R Chandrakar, Deepraj Chandrakar IIT Bombay के नाम से आप टेलीग्राम में सर्च कीजिए, आप फेसबुक में सर्च कीजिए, मुझसे कनेक्ट कर पाएंगे। विनय, विनय इससे पहले भी क्लास अटेंड की, की हो डियर, ये पूछ रहे हो मुझे सही नहीं लग रहा है, पहली क्लास आप अटेंड किए होगे तो मैं उस समय बताया था। कोई भी अगर क्लोज चेन के बाद, बारे में बात करूं, first link is connected to the last link is a chain, is a chain just, but if relative motion between them is constant then that is known as.